तो जब वहाँ से आ रहे थे तो वहाँ गए थे, भगवा झंडा दिया था इन लोगों ने डॉक्टर अंबेडकर को, एंड ही रिफ्यूटेड। तो असली राष्ट्रवादियों का ये कार्यक्रम आयोजित करने के लिए सबसे पहले आप सभी को बधाई।
तो मतलब हमें राष्ट्रवादी सर्टिफिकेट मिल गया।
हाँ हाँ, असली राष्ट्रवादी कह रहा हूँ ना, आजकल फर्जी बहुत है।
तो बहुत सारे सवालों के इंटरेस्टिंग तरीके से जवाब आपको मिलने वाले हैं। एकेडमिया से लेके साहित्य से लेके राजनीति, भूगोल, गुणा भाग, सब आज हिसाब होने वाला है।
संविधान स्वीकार तो कर लिया, लेकिन संविधान को वो है ना, वो मोदी जी कहते हैं दिल से माफ नहीं कर पाऊंगा, वो दिल से स्वीकार नहीं कर पाए ये लोग।
ये चपले रहा, चपले रहा मतलब समझे, चाप के रखो, मतलब एक्स, एक्स, एक्सलेटर जब यहीं से कार का चलाते हैं ना तो उसको दबा के रखो पूरा, तो स्पीड भागेगा।
चिपक के रहो, हाँ हाँ,
चपले रहो, नहीं चापोगे तो बेटा चपा जाओगे।
कि अगर हम भी इस देश का हिस्सा हैं, इस आज़ादी का हिस्सा हैं, तो हमारी स्थिति ऐसी क्यों है? हम उस यात्रा पर भी चलेंगे।
मेरे लिए आज़ादी के मायने ये हैं कि जब इंसान अपनी गरिमा के साथ जी पाए।
उनके आज़ादी और हमारे लिए आज़ादी बहुत ही एक अलग चीज़ है, उसमें बहुत अंतर है।
ऐसा भारत क्यों नहीं बन पाया? क्या कारण आप देखते हैं कि जैसा सपना था वैसा नहीं हो पाया?
तो लोग चाहे कितना भी गाना गाते रहें कि आज़ादी के 75 वर्ष हम मना रहे हैं, अमृत महोत्सव मना रहे हैं, लेकिन हमें फिर से मंथन करने की ज़रूरत है कि हम कहाँ पर हैं।
तो आदिवासियों को कहाँ खड़े पाते हैं उस आइडिया ऑफ इंडिया जो है हमारा?
I am not your data. मैं तुम्हारी फाइलों में बंद आंकड़ा नहीं हूं, मैं तुम्हारे जनगणना रजिस्टर में दर्ज आंकड़ा नहीं हूं, मैं इस देश का आदिवासी हूं।
पच्चीस हजार से ज्यादा दलितों की हत्या सिर्फ जाति की वजह से हुई, उतने ही नंबर बलात्कारी के हैं।
चांद पे पहुंच गए, चांद पे ज़मीन खरीदने लगे हम। लेकिन हम जो जो सवर्ण जाति की या अपर कास्ट की जो मानसिकता है वो अभी भी ये चाहती है कि दलित जो है वो पैरों में बैठे।
आप देखिए जाति व्यवस्था, बच्चे छोटे-छोटे क्या जानते हैं कि मिड डे मील में कोई जो है वो दलित महिला खाना बना रही है, वो बच्चे बाइकआउट कर रहे हैं उसका कि हम नहीं खाना खाएंगे इसका बना।
तो पचहत्तर साल में भी बदला नहीं मामला,
बिल्कुल नहीं बदला है, ये तो अभी की ताज़ा तरीन घटनाएं हैं।
कोरोना काल में 12 करोड़ लोगों की नौकरी चली गई और 256 गुना मुनाफा कुछ लोगों का बढ़ गया। ये दोनों की आज़ादी एक जैसी क्या है?
उन सब के बिहाफ पे ये स्टेटमेंट मेरा ले सकते हैं कि भय के आगे विजय।
और आप तो विजयी होकर लौटे भी हैं। <laughs>
इसलिए मुझे कई बार लगता है कि आज़ादी मिल गई है, कई बार लगता है कि आज़ादी अधूरी है।
आप अंग्रेजों के जाने को और नए भारत के बनने को, इसको कैसे देखते हैं? और
हम कह सकते हैं कि हम लोग अर्ध मानव थे।
इसलिए ओबीसी को रिजर्वेशन कास्ट बेस्ड मिला। विरोध किसने किया शाह साहब? मंडल के विरोध में कमंडल कौन लाया? मंडल के विरोध में रथ यात्रा कौन निकाला?
अब बाबा के पास जल चढ़ाने मत जाओ कि तुम्हारे आरक्षण जो है वहीं पे मंदिर में जो है चला गया है, अडानी के घर में चला गया है तुम्हारे अधिकार।
कि तुम्हें जो बीमारी इस मुल्क की ठीक करनी थी वो कितनी ठीक की, उसमें है वर्ण व्यवस्था और जात व्यवस्था, जिस पर हमारे सारे वक्ताओं ने अपनी बात रखी।
तो उसमें ओबीसी शूद्र की पायदान पर आता है, क्योंकि दलित तो अनटचेबल है।
तो लटकना तो गए बेटा, हम लोग लटके हुए हैं, सरकार से मांग रहे हैं, तो गए बेटा, साला खत्म, पूरा मामला ही खत्म हो गया। हम्म, ये है मामला।
लटकई ले, लटके तो गई ले, ऐसा बोल रहे हैं।
अभी बताते हैं, अभी बहुत
लटके तो गई ले, यानी लटक गए तो गए, और लटकना नहीं है हमें, जो है ना ऊपर चढ़ना है, गाड़ी के अंदर बैठना है, लटक के पीछे अपने नुकसान नहीं पहुंचाना, यही संदेश था।
हम लोग लटकम्पू बने हुए, लटके हुए, मालिक दे दो, मालिक दे दो, मालिक दे दो, अरे किससे मांगना, चढ़ चीन,
लटकना नहीं है, हाँ, अधिकार छीनने होंगे।
बोले तुम जाओ, जिसने जिसने देश को बेचा है सबको गिरफ्तार करो, सारा प्रॉपर्टी नेशनलाइज करो।
We are Indian firstly and lastly. Baba Saheb doctor Ambedkar ने कहा था कि हम सबसे पहले और सबसे आखिर में भारतीय हैं। वो भारतीयता ही हमारी सबसे पहली पहचान है जो हमें एक साझी विरासत से जोड़ती है, और उसी भारतीयता का जश्न मनाने के लिए, आज़ादी के 75वें साल का जश्न मनाने के लिए आज हम इकट्ठा हुए हैं। भारत सरकार ने इसे azadi ka amrit mahotsav नाम दिया है, लेकिन हम इस आज़ादी के साथ साथ उस यात्रा पर भी चलेंगे जिसमें दलित, पिछड़े और आदिवासी समाज के लोग पिछले 75 साल में इस देश में अपने आप के होने का, अपने एग्जिस्टेंस के होने पर सवाल उठाते हुए पूछ रहे हैं कि अगर हम भी इस देश का हिस्सा हैं, इस आज़ादी का हिस्सा हैं, तो हमारी स्थिति ऐसी क्यों है। हम उस यात्रा पर भी चलेंगे और उस सपने पर भी बात करेंगे जिसमें हमारे भारत के राष्ट्र निर्माताओं ने, संविधान निर्माताओं ने सपना देखा था कि आज़ादी जब मिलेगी, 15 अगस्त 1947 को जब भारत आज़ाद हुआ तो कैसा सपनों का भारत होगा, क्या हमारे पुरखों का भारत बन पाया, उस पर भी हम बात करेंगे। ये चर्चा बहुत दिलचस्प होने वाली है जिसमें ना सिर्फ हम इतिहास को छुएंगे बल्कि भविष्य की संभावनाओं को टटोलने का भी काम करेंगे। आप पैनल देख रहे होंगे, बहुत ही शानदार पैनल है। मैं एक एक कर आपका तारुफ अपने पैनल से करवा देता हूं और बहुत शानदार सवालों के जवाब बहुत एक्सपर्ट्स लोग बताएंगे। सबसे पहले आप देख रहे होंगे डॉक्टर ratan lal हैं, दिल्ली दिल्ली के हिंदू कॉलेज में पढ़ाते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जाना पहचाना नाम है और अंबेडकर नामा के संस्थापक हैं। अनीता भारती जी हैं जो कि दलित लेखक संघ की अध्यक्ष हैं और एक जाना पहचाना नाम है, सामाजिक मसलों पर हमेशा मुखर रहती हैं। आप इनके बाद देखेंगे डॉक्टर जितेंद्र मीणा, दिल्ली यूनिवर्सिटी में इतिहास पढ़ाते हैं और खासकर आदिवासी मसलों को लेकर बहुत मुखर रहते हैं, जिनको जमीन में दफना दिया गया था उनके इतिहास को ढूंढ के लाते हैं और हम लोगों को बताते हैं। तो आप सबका स्वागत है। और इस तरफ आप देखेंगे डॉक्टर सीमा माथुर दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं और मैं इनको एक कार्यकर्ता, एक एक्टिविस्ट के तौर पर भी जानता हूं, क्योंकि जहां पर भी हमें बहुजन समाज से जुड़े हुए मसलों की बुलंद आवाज़ चाहिए होती है, सीमा माथुर वहाँ हमको खड़ी नजर आती हैं। आपका बहुत स्वागत madam. Doctor Laxman Yadav, doctor Laxman Yadav को आप बहुत बार इंटरनेट पर देखते होंगे, जाना पहचाना नाम है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में हिंदी पढ़ाते हैं और इनका एक अपना यूट्यूब चैनल है Dr Laxman Yadav, और बहुत पॉपुलर है इंटरनेट की दुनिया में। तो बहुत सारे सवालों के इंटरेस्टिंग तरीके से जवाब आपको मिलने वाले हैं, एकेडमिया से लेके साहित्य से लेके राजनीति, भूगोल, गुणा भाग सब आज हिसाब होने वाला है। इसके बाद आप देखेंगे बीना पलिक्कल, एनसीडीएचआर और बहुत ही मजबूत आवाज दलित बहुजन आंदोलन में और आर्थिक मसलों पर, क्योंकि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने आर्थिक आज़ादी का भी सपना देखा था। आर्थिक सवालों पर बहुत एक्सपर्ट ओपिनियन आपको मिलने वाला है। तो सबका स्वागत, जय भीम। आज़ादी के 75 साल में आप सबको बधाई। मैं एक एक करके आपसे सवाल करूंगा, आप अपना माइक ले लें और एक दूसरे को माइक पास करते रहें। Dr Laxman Yadav, आ, आ, ये Dr Laxman Yadav हैं और डॉक्टर ratan lal हैं। देखिए मेरे को बहुत शानदार लोगों के साथ बैठने में ये होता है कि क्या बोले। <laughs> तो Dr Laxman Yadav आपका नाम आ गया तो आपसे शुरुआत कर देते हैं। आज़ादी का 75वां साल, अमृत महोत्सव मना रही है भारत सरकार, आपके लिए आज़ादी क्या है?
आ, बहुत शुक्रिया सुमित जी इस बेहद शानदार बातचीत को आयोजित करने के लिए और हम सबको एक बहुत शानदार विषय पर बात करने के लिए आमंत्रित करने का। आ, मेरे लिए आज़ादी के मायने आ, क्या हैं, आ, ये कोई ऐसा आ, मेरे लिए यह प्रश्न ऐसा है जिसका कोई उत्तर मेरे पास नहीं है। मैं इस उत्तर को खोजने की कोशिश में हूँ। बतौर दिल्ली विश्वविद्यालय का एक शिक्षक या मेरे भीतर का जो छात्र है या मेरी पहचान के जो और तमाम हिस्से हैं, मसलन मैं एक पुरुष हूँ, मैं उत्तर प्रदेश के आज़मगढ़ का रहने वाला हूँ, मेरी जाति ओबीसी में आती है, आ, मेरे परिवार के लोग पुश्तैनी पेशे में थे। इन तमाम पहचानों को एक साथ रख करके मैं अपने नागरिक होने की पहचान के सामने उसका एक अक्स देखना चाहता हूँ। और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मेरे लिए अभी तय नहीं है। कभी-कभी लगता है कि इस 75 साल में देश बहुत आगे बढ़ा, बहुत कुछ ऐसा बुरा था इस देश में जो ठीक हुआ जिससे हम यहाँ पहुँचे। पचहत्तर साल के बीच में ही संविधान लागू हुआ, उस संविधान के लागू होने के बाद मंडल कमीशन आया। इन सब की वजह से, जन आंदोलनों की वजह से हम जैसे लोगों को मौका मिला और आज हम यहाँ हैं अपने अपने क्षेत्र में जहाँ जहाँ हैं। लेकिन अभी बहुत कुछ होना बाकी रह गया है। इसलिए मुझे कई बार लगता है कि आज़ादी मिल गई है, कई बार लगता है कि आज़ादी अधूरी है, अभी बहुत कुछ आज़ाद होना बाकी है। तो मेरे लिए अभी इसका सवाल तलाश की मुद्रा में मैं हूँ।
इस चर्चा में हम कोशिश करेंगे कि उस सवाल का जवाब तलाश पाएं। डॉक्टर सीमा माथुर, मैं सबसे पहले यही ओपिनियन जानना चाहूँगा कि भाई 75 साल का जश्न मना रहे हैं, आज़ादी आपकी नज़र में क्या मायने रखती है?
जय भीम, नमस्कार। और सुमित जी बहुत बहुत शुक्रिया इस तरह का प्रोग्राम आयोजित करने के लिए। अगर मैं आज़ादी की बात कहूँ तो जब तक मैं आ, स्कूल में पढ़ी, कॉलेज आने से पहले तक, तो आज़ादी सिर्फ हम मनाते थे, झंडा फहरा के घर पर आ जाते थे। कभी सोचा नहीं कि आज़ादी आखिर उसका रियल मीनिंग क्या है, क्या मायने है। लेकिन जब हम कॉलेज में आए और पढ़ना शुरू किया और उसके साथ ही जब हम आंदोलन से जुड़ना शुरू हुए, तब मन में फिर बहुत सारे सवाल खड़े होना शुरू हुए कि आखिर ये आज़ादी है क्या? सच में जो हम सिर्फ झंडा फहरा के या एक दो गीत गा के हम वापस आ जाते हैं, बस वो आज़ादी का जश्न मन गया, या कुछ ऐसे सवाल समाज के सामने खड़े करने हैं जिसका सपना हमारे पुरखों ने, हमारे पूर्वजों ने देखा था। क्योंकि जब हम सिर्फ भारत के संविधान की प्रियम्बल को देखें, अगर हम प्रस्तावना को देखें, तो उसका एक एक शब्द इतना कीमती है और उस पर ही हमारे अंदर सबके मन में ये सवाल खड़े होने चाहिए। सबसे पहला जो शब्द है वी, वी द पीपल. तो जो हम लोग हैं, क्या हम वाकई में अपनी भूमिका में उस तरह से आ पाए हैं कि हम आज़ादी के मायने तलाश पाएँ? और जो इतना लंबा जो सफ़र हुआ है अभी 75 साल का, उसमें हमारी जो स्थिति है वो कहाँ पर दिख रही है, एक महिला के रूप में, एक बहुजन के रूप में, या फिर एक सीधा साधा शब्द है दलित के रूप में, तो वो कहाँ पर है? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। क्योंकि अगर हम व्यवस्था की बात करें तो वहाँ पर ये हमें कहीं ना कहीं हम पीछे छूटे हुए नज़र आते हैं कि हम कहीं पर हैं नहीं स्थिति में। क्योंकि आप देखो कि आज भी लोग, लोगों के पास ट्रांसपोर्टेशन के साधन नहीं है कि एक ओबीसी परिवार का बच्चा जब 15 साल का बच्चा मर जाता है, उसको कंधे पर लाश ले जानी पड़ती है। अभी भी जो है वो बिजली नहीं पहुंच पाई है। लेकिन अगर इसका दूसरा पक्ष अगर हम देखने की कोशिश करें तो वो दिखती है चकाचौंध, जो भारत में आज़ादी का जश्न है, हर घर तिरंगा, हर हाथ तिरंगा, तो बड़ा सुहावना सा नज़र आता है। लेकिन हमें उस तरफ जो है वो हकीकत नहीं है, हमें हकीकत की तरफ जाना पड़ेगा और ये फिर से जो है वो सोचना पड़ेगा और ख़ुद से समाज के सामने ये सवाल रखने पड़ेंगे, व्यवस्था से सवाल करने पड़ेंगे कि आखिर आज़ादी के मायने हमारी नज़र से भी आपको देखने की ज़रूरत है, क्योंकि सिर्फ तिरंगा फहराने से आज़ादी का जश्न पूरा नहीं होता। तो हमारे लिए तो वो अभी कहीं ना कहीं अधूरा नज़र आता है।
बिल्कुल, और आगे इस मामले पर हम और भी बात करेंगे और राय राएंगे। इधर पे भी रुख कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, इतिहास के आप सिखाते हैं, इतिहास पढ़ाते हैं, आज़ादी के 75 साल हम मना रहे हैं, तो आज़ादी के 75 साल के जश्न पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कैसे देख रहे हैं आज़ादी के जश्न को?
आपने जो सवाल पूछा है, लगता है एक राउंड वो सवाल रिपीट होगा।
तो सबसे पहले तो आपको बधाई कि असली राष्ट्रवादियों को आपने इकट्ठा किया, फर्जी वाला नहीं इधर, जिसने कभी राष्ट्रवाद समझा नहीं, तिरंगा की जगह भगवा लहराया। और मैं कोट कर सकता हूँ अभी मतलब सावरकर से, गोलवलकर से कि उन्होंने क्या कहा था तिरंगा के बारे में। और जो जिस कमेटी में तिरंगा फैसला होना था उसमें डॉक्टर अंबेडकर भी थे। तो जब वहाँ से आ रहे थे तो वहाँ गए थे, भगवा झंडा दिया था इन लोगों ने डॉक्टर अंबेडकर को, एंड ही रिफ्यूटेड। तो असली राष्ट्रवादियों का ये कार्यक्रम आयोजित करने के लिए सबसे पहले आप सभी को बधाई।
तो मतलब हमें राष्ट्रवादी सर्टिफिकेट मिल गया।
हाँ हाँ, असली राष्ट्रवादी कह रहा हूँ ना, आजकल फर्जी बहुत है। हाँ, तो असली वाला कह रहा हूँ। नंबर दो कि आज़ादी के क्या मायने हैं? तो आज़ादी के मायने तो ये हैं मतलब कि हम आपसे बात कर रहे हैं, कैंपस में बैठे हैं, इतना खूबसूरत आपका कैमरा, लाइट, एक्शन है, माइक है, बातचीत कर रहे हैं, ये भी मायने हैं आज़ादी के। दूसरा, अंबेडकर जिस समय एक सांस्कृतिक रूप से या राजनीतिक रूप से जब वैचारिक मुठभेड़ कर रहे थे, उस समय भारत में अंग्रेज़ थे, रूल ऑफ लॉ तो भी था। तो जिन लोगों से वैचारिक सांस्कृतिक मुठभेड़ कर रहे थे वो लोग आज सत्ता में हैं। तो आज़ादी हमें ये भी ताकत देता है कि आज उनसे हम वैचारिक सांस्कृतिक मुठभेड़ कर सकें, ये भी आज़ादी के मायने हैं, ये ये समझना पड़ेगा। दूसरा, आपने जो बात शुरू में जो कोट आपने कहा कि फर्स्ट एंड लास्ट, शुरू में और अंतिम में भारतीय हैं, firstly and lastly we are Indians, उसको कंप्लीट कर देता हूँ। एक लाइन और था कि अगर मेरे हित में और राष्ट्र के हित में टकराव होगा तो मैंने मैं अपने हित की बलि दूंगा, लेकिन राष्ट्र और हमारे समुदाय के हित में टकराव होगा तो मैं अपने समुदायों के हित को वरीयता दूंगा राष्ट्र के ऊपर। ये बात कहने की ताकत या आज़ादी हमें देता है। और लगातार कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आखिरी जो भाषण है 25 नवंबर 1949 का, उसमें आखिरी में जाइए कहते हैं कि we are entering into phase of contradictions, कि हम एक तरफ तो राजनीतिक समानता की ओर युग में प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ एक घोर सामाजिक और आर्थिक विषमता पर आधारित है। अगर इसे जल्दी दूर नहीं किया गया तो इस देश की जनता इस संसद में सुरंग बना देगी। इसीलिए मोदी साहब ने संसद ही बदल दिया। तो ये सवाल उठाने का हौसला ये देता है आज़ादी। चाहे कितना भी जुल्म हो, जितना भी दमन हो, लेकिन तब भी सवाल तो उठाए जा रहे हैं। और ये सवाल इसलिए उठाए जा रहे हैं, हर तरफ डर का एक माहौल बनाया जा रहा है, ठीक है। तो डर के आगे जीत है और भय के आगे विजय है।
भय के आगे विजय है। तो ये कहने का साहस भी आज़ादी देता है। तो ये अनवरत ये जारी रहेगा।
तो आज़ादी के अपने अपने मायने हैं हर किसी व्यक्ति के लिए, और जाहिर सी बात है हम जो काम कर रहे हैं हमारे लिए आज़ादी वही ज़रूरी
और ये ये सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ अपने दलित बैकवर्ड बहुजन कम्युनिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, वैसे लोग जो न्याय पसंद हैं और जो संविधान में विश्वास करते हैं, मानवीय मूल्यों में विश्वास कर, करते हैं, उन सब के बिहाफ पे ये स्टेटमेंट मेरा आप ले सकते हैं कि भय के आगे विजय है।
<laughs> और आप तो विजयी होकर लौटे भी हैं। <laughs> अ, अनीता जी आपके पास आना चाहेंगे, अ, क्योंकि हमारा एक आज़ादी के जश्न का भी हमारा पूरा मकसद है, तो मैं सिर्फ अभी शुरुआती सवाल यही आप सबसे लूँगा, उसके बाद फिर अलग सवाल मेरे पास ढेर सारे हैं। आज़ादी के मायने, आप एक महिला आइडेंटिटी रखती हैं, दलित आइडेंटिटी रखती हैं, भारत के नागरिक के तौर पे आपकी आइडेंटिटी है, तो आप आज़ादी को कैसे देखती हैं? क्या आइडिया ऑफ फ्रीडम है आपके लिए?
अ, मेरे लिए आज़ादी के मायने ये हैं कि जब इंसान अपनी गरिमा के साथ जी पाए और उसके जो मूल अधिकार हैं वो उसको मिल पाए, जैसे कि ratan lal जी ने कहा कि भय मुक्त वो रह पाए। और मुझे लगता है कि ढाई हज़ार साल की गुलामी के बाद जो हमें आज़ादी मिली वो हमारे लिए तो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी दौर में हमें बाबा साहब ने संविधान दिया। लोग कहें आज़ादी का मायने क्या है या हमें आज़ाद, लेकिन हमारे लिए ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए है कि इसी दौरान संविधान लिखा गया जिसमें हमारे अधिकार सुरक्षित किए गए। इसी दौरान बाबा साहब ने छप्पन में जब वो बौद्ध धर्म अपनाते हैं तो ये एक बहुत बड़ा मौका होता है कि हम उनकी धर्म की गुलामी से अपने आप को मुक्त करें। करें। तो और तीसरी जो परिघटना वो ये है कि दलित साहित्य का जो ज़बरदस्त उत्थान देखा जाता है, ये एक आज़ादी में एक और जुड़ता है। और चौथी चीज़ जो बहुत महत्वपूर्ण है वो ये है कि दलित राजनीति का उदय होता है। तो हमारे लिए आज़ादी जो है वो एक एक रोशनी की तरफ ले जाने वाली चीज़ थी। हालांकि इसके साथ और चीज़ें जो थी वो काफ़ी चीज़ों ने निराश किया, लेकिन निराशा से ज़्यादा मुझे ये लगता है कि एज ए दलित होने के नाते मैं मानती हूँ खोने के पास के लिए हमारे पास कुछ नहीं है, पाने के लिए हमारे पास सारा आकाश है, क्योंकि हर चीज़ हमें पहली बार मिल रही है। तो मेरे लिए आज़ादी जो है वो बहुत एक बड़ी चीज़ है। और आ, मुझे लगता है कि मेरे लिए क्यों पूरे दलित समुदाय के लिए, पूरे बहुजन समुदाय के लिए आज़ादी एक बहुत बड़ी चीज़ है जो उसने अपनी जान को खो करके पाई है। और आज़ादी की लड़ाई में कितने दलित मारे गए, बाबा साहब ने कितनी मशक्क़त की कि वो पूरे स्त्री समुदाय के लिए, पूरे मजदूर समुदाय के लिए, पूरे किसान समुदाय के लिए, पूरे स्त्री समुदाय के लिए आधार रखे। तो मुझे लगता है आज़ादी को मैं इस संदर्भ में देखती हूँ कि एक दिन वो ज़रूर आएगा जब हम अपनी इंसानी गरिमा को प्राप्त करेंगे और जो अधिकार, जो अधिकारों की जो अनवरत लड़ाई है उसके शीर्ष पे हम पहुँचेंगे। मेरे लिए ये आज़ादी के मायने।
आज़ादी के मायने देखिए कितनी खूबसूरती से इन्होंने बताया है कि आज़ादी के मायने उनके लिए क्या हैं। बीना, अब आपका नंबर आ गया।
आपके लिए आज़ादी क्या है? भारत के अमृत महोत्सव को, 75वें साल को आप किस नज़रिए से देख रही हैं?
धन्यवाद सुमित जी। आज़ादी किसके लिए आज़ादी है? आज भी मैं जब आप ये सवाल पूछ रही थी तो मैं सोच रही थी कि आज़ादी किसके लिए? जो लोग, जिन लोगों के पास दस करोड़ था आज सौ करोड़ है। जो लोग पूरा पूरा देश में देश में नहीं पूरा दुनिया में टेंथ पोजीशन में थे आबादी, उनके जो संपत्ति था आज सेकंड पोजीशन में, तो उनके आज़ादी और हमारे लिए आज़ादी बहुत ही एक अलग चीज़ है, उसमें बहुत अंतर है।
हम्म। जी।
हम लोग आज भी जातिवाद पिंजरे में है और उस पिंजरे में तोड़ने के लिए हम लोग सब यहाँ पे बैठे हैं। काफ़ी लोग हैं ज़मीनी स्तर पर जो काम कर रहे हैं इस इसको तोड़ने के लिए। एक जब बच्चा स्कूल में अलग बैठता है अपने खाना खाने के लिए तो उसके लिए क्या आज़ादी है?
हम्म। हम्म।
एक बच्ची जब स्कूल तेरह साल की जब बच्ची हरियाणा में स्कूल जाने की तैयारी में उसको लेकर उसका रेप करते हैं और बोलते कि नहीं वो तो इसका हैबिचुअल हैबिचुएटेड है तो क्या है, जब ये सवाल आते तो उसके लिए क्या आज़ादी है?
हम्म। हम्म।
और जब एक दलित महिला काम करने के लिए बाहर अपना बाहर जाके या पानी लेने के लिए बाहर जाते तो उस पे हमला होता है तो उसके लिए क्या आज़ादी दी?
आज़ादी के क्या मतलब?
तो मैं आज भी वो प्रश्न मैं खुद ऑफ कोर्स हम हमारे लिए एजुकेशन है, शिक्षा है, प्राप्त किया है, इसीलिए हम लोग सब यहाँ पे बैठ के ये चर्चा कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन जो समुदाय को हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं उस समुदाय की क्या आज़ादी है?
हम्म।
मुझे नहीं लगता है कि आज तक जिस आज़ादी बाबा साहेब ने सपना में देखा था वो आज़ादी आज तक हमारे तरफ पहुँचा नहीं है।
हम्म।
और शायद हम आज भी भूखे मर रहे हमारे लोग।
हम्म। जी।
शिक्षा के लिए एक पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप आने तक तीन साल लगते हैं, तब तक आ, उसका एजुकेशन भी हो गया और डेट उसका वो स्कॉलरशिप के लिए कहीं इधर उधर से पैसे इकट्ठे करके दिया है, तो उसके लिए क्या आज़ादी है?
जी। हम्म।
तो ये सोचने की बात है कि यस आज़ादी हुए हैं, पचहत्तर साल हुए हैं, लेकिन उस आज़ादी हमारे समुदाय तक कब पहुंचेंगे, ये मेरा भी एक प्रश्न है।
बहुत बड़ा सवाल, और जो मैंने सवाल पूछा उसके जवाब में भी एक सवाल उभर कर आता है कि हर व्यक्ति जो इस समय इस देश का हिस्सा है, नागरिक है, लेकिन उसके साथ जब ये सब हो रहा है तो उसकी आज़ादी के क्या मायने हैं। आगे चर्चा में ज़रूर इस पर और बात करेंगे। डॉक्टर जितेंद्र मीणा इतिहास पढ़ाते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में। यही सवाल आपके पास फिर अलग से सवाल पूछूंगा। आप जिस पृष्ठभूमि से आए हैं, फिर आपने अपना एक मुकाम हासिल किया है, समुदाय के बारे में भी ख्याल आप लगातार रखते हैं और आवाज़ उठाते रहते हैं। आपके लिए आज़ादी के मायने क्या हैं?
बहुत बहुत शुक्रिया सुमित जी इस चर्चा के लिए। देखिए, मेरे लिए आज़ादी का मायना बहुत डिफरेंट है। आदिवासी समाज से मैं आता हूँ तो उसकी आज़ादी की अगर परिभाषा देखें तो पूरा इतिहास उठा करके देखेंगे देखेंगे तो पाएंगे कि वो तो शुरू से आज़ाद ख्याल का रहा है। चाहे सामंती शासन रहा हो, अंग्रेज़ी हुकूमत रही हो या उसके बाद में लोग रहे हों उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में, उन्होंने आज़ाद लोगों को, जो आदिवासी आज़ाद रहे हैं शुरू से, उनको हमेशा से कंट्रोल में करने की कोशिश की है। अंग्रेजी हुकूमत ने यही किया। आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजी हुकूमत के जाने के बाद जो सरकारें आई उन्होंने भी वही किया कि जो लोग आज़ाद थे ऑलरेडी उनको अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश की। तो बीइंग आदिवासी मेरे लिए एकदम से डिफरेंट पैमाना है। मेरे लिए आज़ादी का मतलब ये है कि जो मेरे रिसोर्सेज थे, जो मेरी ज़मीन थी, जो मेरा जंगल था, उसमें खुले में घूमने की मेरी आज़ादी हो, उस पर मेरा संसाधनों पर मेरा हक हो, उसके साथ साथ मेरे लोग अपनी संस्कृति को, अपने कस्टम को, अपने टोटम को और उसके साथ साथ जंगल के साथ जो हमारे रिश्ते हैं उसको खुले मन से पूरे बिना किसी डर के उसको प्रैक्टिस कर सके, उसको एंजॉय कर सके, ये मेरे लिए आज़ादी का मतलब है। लेकिन हम लगातार देख रहे हैं कि जो लोग आज, जिस आज़ादी की बात उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से कही जा रही है कि हमने एक आज़ादी से, अंग्रेज़ों की गुलामी से एक आज़ादी मिली, आदिवासियों के पर्सपेक्टिव में एकदम से डिफरेंट है। पहले अंग्रेज़ों ने गुलाम बनाने की कोशिश की और आज नए हुक्मरानों ने, वो आज भी इसी तरीके से काम कर रहे हैं। हम पूरा का पूरा देश देख सकते हैं, वहाँ पता चलेगा कि किस तरीके से आदिवासी इलाकों को कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है, किस तरीके से आदिवासी समाज को कंट्रोल किया जा सकता है, चाहे वो सरकारों के माध्यम से हो, चाहे वो प्रशासन के माध्यम से हो, उल्टा उन्हें गुलाम बनाने की सिलसिला चल रहा है। ऐसे में आज़ादी कंप्लीटली मेरे लिए डिफरेंट है।
अभी असली आज़ादी मिलना बाकी है, आपके सवाल से ऐसा लगता है।
जी, आ, मेरा अगर मैं बात कहूँ तो मेरे लिए तो आज़ादी का मतलब ये है कि ये जो गुलामी गुलाम बनाने की जो प्रोसेस है, अगर इस प्रोसेस को भी आप रोक देते हैं तो मेरे लिए तो सही मायने में यही आज़ादी है।
आगे इस पर और भी बात करेंगे। डॉक्टर ratan lal के पास मैं आना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, जैसे आप जिक्र कर रहे थे आप भी बाबा साहब का, हमारे पुरखों ने जब देश की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी और देश को आज़ाद करने का एक ख्वाब देखा, अपने खून पसीने से सींचा, उनका एक सपना था कि भारत एक ऐसा मुल्क बनेगा जो समतामूलक समाज होगा, जहाँ पर अन्याय नहीं होगा, जहाँ भेदभाव नहीं होगा, किसी तरह की जातिवाद या ब्राह्मणवाद के लिए जगह नहीं होगी। आपको क्या लगता है कि जैसा सपना हमारे पुरखों ने, हमारे पूर्वजों ने देखा था, वैसा 75 साल में भारत बन पाया है?
हाँ, बहुत ही गंभीर आपने सवाल उठाए हैं और मुझे लगता है कि जो azadi ka amrit mahotsav मनाया जा रहा है, हमें अपनी संघर्ष यात्रा उसके मूल्यांकन करने का भी अवसर है।
अभी अनीता जी ने एक बात कही और दूसरी दूसरी आज़ादी, तो ये कोई नई बात थोड़ी है। आजकल आज़ादी शब्द ऐसा हो गया है, इनकलाब शब्द ऐसा हो गया है कि सरकार डर जाती है। कितना डरपोक सरकार है, एक शब्द से डर जाती है। तो ये डॉक्टर अंबेडकर ने जो मैंने पहले स्टेटमेंट कहा 25 नवंबर वाला, उसी में उन्होंने सामाजिक आर्थिक इनइक्वलिटी की जो बात कर रहे हैं, तो दूसरी आज़ादी की लड़ाई लड़ने के सूत्र वहाँ उन्होंने छोड़ दिए। हमें अपनी संघर्ष यात्रा क्या हुआ डॉक्टर अंबेडकर के बाद, डॉक्टर अंबेडकर ने आखिर में कल्चरल रेवोल्यूशन किया। और ना पूरा मैंने कई उस पर पढ़ा है उनको कि अब मैं राजनीति में मेरी दिलचस्पी नहीं, पूरी जीवन में अब बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लगाऊंगा। आप सारनाथ में भाषण है, नेपाल में भाषण है, लंका में है, बर्मा में है, हर जगह है। तो ये नहीं लगता है कि हमें अपने अपना भी मूल्यांकन करना चाहिए कि हमने क्या खोया क्या पाया। और एक बात मैं आपको बता दूं कि आज़ादी, अधिकार, सम्मान वो फोकट का फ्री में नहीं मिलता है। कि जो आपने कही आ, हमारे लोग शहीद हुए, आ, इस पे अगर सवाल पूछ दिया जाए कि इसका डॉक्यूमेंटेशन कहाँ है, तो बहुत लोग जो अगल बगल झांकेंगे। एक खाली बिहार में जाके देखिए, एक बिहार स्टेट आर्काइव ने किताब छापी है, तो हमने इतिहासकार बनाए नहीं तो हमारा डॉक्यूमेंटेशन भी नहीं है, हमने इकोनॉमिस्ट बनाए नहीं तो हमारा इकोनॉमिक आंकड़ा भी नहीं है। हम लोग खाली पॉलिटिकल जार्गन्स पे बात कर रहे हैं। जिस तरीके से बुद्धिज़्म का प्रचार प्रसार होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। अपने आप के ऊपर सवाल उठाने का भी मायने है ये पचहत्तर वर्ष। हम जानते हैं कि मोदी जी का जो अमृत महत्व महोत्सव है वो अडानी के लिए है, उनके दोस्तों के लिए है कि जो दस लाख मैडम बात कर रही थी अभी, जो किसी को दस लाख करोड़ स्वामी है, किसी को दस लाख ढाई लाख करोड़ कर्जा है। तो आज़ादी का मतलब है कर्जा लो घी पियो, असली चरवाकी फिलॉसफी तो ये लोग अपना रहे हैं, कर्जा ले रहे हैं फुट से उड़ जा रहे हैं। कल मैं एक प्रोग्राम में था तो संजय सिंह कह रहे थे कि पूरे भारत का खेल बजट तीन हज़ार करोड़ का है और ललित मोदी तीन हज़ार करोड़ ले जाके इतना बढ़िया फोटो डाला है इसमें, देखा है हमने?
सुष्मिता सेन ने ढूंढ लिया,
अब मैंने मैं ज़्यादा मैं देखता नहीं हीरोइन वगैरह, हीरो हीरोइन हैं
सरकार नहीं ढूंढ पाई, सुष्मिता सेन ने ढूंढ।
ढूंढ लिया। तो आज़ादी उनके लिए अमृत महत्व महोत्सव है। पैसे हमारे, और कितना शानदार शानदार मतलब फोटो सब आ रहा है, मेहुल के लिए है, अडानी के लिए है। आप जाइए लोन लेने तो पचास कागज मांगेगा कि अच्छा घर का दो, पेन दो, ये दो, वो दो, और पता नहीं लाखों लाख करोड़ रुपए कैसे उन लोगों को हज़ारों अरबों खरबों मिल जाता है, पता नहीं। एक ही प्रॉपर्टी दिखा के दस बैंक से अलग अलग कर्जा लेता था। आज़ादी उनके लिए, हमारी आज़ादी तो सूत्र दिया था डॉक्टर अंबेडकर ने कि सामाजिक आर्थिक जो गैर बराबरी है उसके लिए आपको लड़ना पड़ेगा। हमने अगर सही पूछिए, और इस पे दुश्मनों को क्या दोष दें, जो हमारे राजनीतिक वैचारिक शत्रु हैं उनको क्या दोष दें, उनको जो करना था उन्होंने ईमानदारी से किया पिछले संतानवे अंठानवे वर्ष में।
हमें जो करना था हमने नहीं किया। हमने बहुत सारे बाबूज बनाए, बाबूज बनाए, हमने लीडर्स नहीं पैदा किए, इन बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स नहीं पैदा किए, लॉयर नहीं पैदा किए, सीए नहीं पैदा किए, इकोनॉमिस्ट नहीं पैदा किए। सीए अगर नहीं पैदा किए तो क्या करेंगे? हीरा चोरी के आरोप में सुमित को भेजो जेल, अभी हीरा चोर सब बाहर घूमेगा। तो जिस लेवल पे वैचारिकी स्थापित होना चाहिए था वो शायद हम नहीं कर पाए। इसलिए हमारे लिए ये वक्त मूल्यांकन का भी है, ये मूल्यांकन भी करना है। अब किसी एक जो बोलता है उधर जिग्नेश मेवानी गिरफ्तार हो गया, इधर चंद्रशेखर गिरफ्तार हो रहा है, जो सवाल उठा रहा है गिरफ्तार हो रहे हैं। तो अब तो आपको बाबा साहब ने तो सूत्र दे दिया था संविधान के प्रस्तावना में ही, वो जानते थे ये बात, उन्होंने कहा था कि कोई भी संविधान अच्छा या बुरा नहीं होता, उसको लागू करने वाले लोगों की जो प्रकृति कैसी है, नेचर कैसा है, उस पर डिपेंड करता है। संविधान अगर अच्छा हो, लागू करने वाला खराब हो तो संविधान खराब होगा। अगर संविधान खराब हो और लागू करने वाला आदमी अच्छा हो तो वो संविधान अच्छा होगा। तो जानते थे कि संविधान का इस्तेमाल करके, ये उन्होंने लिखा है, ये कोई भी इसको डिस्ट्रॉय कर सकता है, उसी भाषण का अंश कह रहा हूँ, लेकिन उसका सूत्र भी उन्होंने दिया है उसमें प्रियम्बल में, हम भारत के लोग कि जिस दिन इस तरह का अतताई आएगा, राज सत्ता पर आएगा, बदमाश लोग इकट्ठा होगा, तुम भारत के लोग इकट्ठे होना, इसको उखाड़ फेंकना, हाँ, कि उखाड़ फेंकना, ये सूत्र है, पहला ही वर्ड है। तो इसीलिए ये सवाल खड़े करने का, ये मूल्यांकन करने का, ये ये एनालिसिस करने का, ये तमाम ये अवसर है। और मैं समझता हूँ कि आपके यूट्यूब चैनल को काफ़ी लोग देखते हैं, तो सब सुने और एक पूरी जनरेशन जो है, अब हमें सवाल कर, पैदा करने वाले लोग कितने गिरफ्तार करोगे, कितनों को जेल भेजोगे, जेल तुम्हारी कम पड़ जाएंगी, ये सवाल करने का भी ये अवसर है। जी थैंक यू.
75 साल में जैसा भारत हमारे पुर, पुरखे चाहते थे वैसा नहीं बन पाया। डॉक्टर ratan lal ने समझाया, Dr Laxman yadav से मैं जानना चाहूँगा इसी सवाल को कि ऐसा भारत क्यों नहीं बन पाया, क्या कारण आप देखते हैं कि जैसा सपना था वैसा नहीं हो पाया, उसके रीजंस आप क्या पाते हैं?
इस सवाल के कई जवाब हो सकते हैं और बहुत विस्तृत जवाब हैं। जिस रास्ते आज़ादी मिली थी या जो आज़ादी मिली थी, अभी जब डॉक्टर जितेंद्र मीणा बोल रहे थे तो मैं वाकई ये बात सोच रहा था, और मैडम जब कह रही थी कि ये जो आज़ादी है ना, ये इस देश के नागरिकों को जिन्हें अब केवल संख्या में तब्दील कर दिया गया है, गिनती है वो एक सवा अरब ये, लेकिन वो गिनती नहीं है, उनमें बहुत अंतर है। और जो अभी डॉक्टर ratan lal जिस डॉक्टर अंबेडकर के भाषण का जिक्र कर रहे थे और उसमें जो सामाजिक और आर्थिक गैर बराबरी आई है, उन सबको एक जगह रखें तो आपको लगेगा कि इस देश में बहुत अंतर है लोगों में।
उनकी जीवन जीवन की स्थिति में अंतर है, उनकी सामाजिक स्थिति में अंतर है, आर्थिक में है, उनके लैंगिक आधार पर बहुत बंटा हुआ है समाज, भौगोलिक आधार पर बंटा है। निश्चित रूप से कश्मीर वाले पचहत्तर साल के आज़ादी में कश्मीर ने जो जो झेला है, बस्तर ने जो जो झेला है, या नागालैंड और त्रिपुरा ने जो झेला है, दक्षिण के राज्यों ने जो झेला है, वो किसी और राज्य के लोगों को महसूस हुआ क्या? हमारे यहाँ मैं साहित्य का विद्यार्थी हूँ तो बाकी चूँकि सारे विद्वान हैं अपने ढंग से वो बात पूरी हो जाएगी, इसलिए मैं केवल रेफरेंस साहित्य और समाज का ले रहा हूँ। मुझे याद आ रहा है एक एक बहुत प्रसिद्ध शेर है, मैं थोड़ा सा पीछे जा कर के आज वाले सवाल का जवाब खोजने की कोशिश कर रहा हूँ। नारा लगा था ना, एक कविता है जिसे राम प्रसाद बिस्मिल के नाम पर चला दिया जाता है, जैसे कोई भी झूठ है, महाराणा प्रताप ने अकबर को हरा दिया था, पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी की हत्या कर दी थी। अब तो ये इतिहास वाला दौर आ गया, फिल्म बन गई। लेकिन ये ये कविता मूलतः बिस्मिल अजीमाबादी की है और जो अभी इस प्रसंग पे भी ठीक बैठ रही है कि खींच लाई है सभी को कत्ल होने की उम्मीद, आशिकों का आज जमघट कूच है महफिल में है। ऐ शहीदे मुल्क मिल्लत मैं तेरे ऊपर निसार, अब मेरी हिम्मत का चर्चा गैर की महफिल में है। हम अभी से वक्त आने पर ज़माने को खबर हो जाएगी, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। अब चूंकि राम प्रसाद बिस्मिल ने इसे कहते हुए शहादत दी, भगत सिंह ने सरफरोशी की तमन्ना गाते हुए शहादत दी, ये एक पक्ष है आज़ादी का। मेरे मन में सवाल आता है कि जिस ख्वाब को देख करके इन लोगों ने शहादत दी, जिनका इतिहास हम जानते हैं, उनका उनका ख्वाब आज कहाँ खड़ा है? दूसरी तरफ जैसे एक रेफरेंस ले रहा हूँ, आदिवासियों ने कितनी शहादत दी है तो आपकी इतिहास की किताब में दर्ज ही नहीं है। दलितों ने कितनी दी इसको लिखने वाला कोई नहीं था। ओबीसी के लोगों ने कितनी दी इस पर कोई बात ही नहीं करता। मैं आजमगढ़ से आता हूं और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो सूची बनी है, सौ से ऊपर लोग मारे गए और उसमें अधिकांश लोग वंचित शोषित समुदाय के थे, उन पर बात ही नहीं होती। नंबर एक बात तो एक तो ये इतिहास जो बदला जा रहा है, इतिहास पूरा नहीं बताया जा रहा है। मुझे लगता है कि पचहत्तर साल बाद कम से कम इस देश के नागरिक ये तो पूछें कि सफ़र शुरू कहाँ से हुआ था, सिंधु घाटी सभ्यता में क्या था भाई, शहरी सभ्यता से वैदिक काल की ग्रामीण सभ्यता में कैसे आ गए, ये कौन सा इतिहास था जो पलट दिया गया? पाली के समय का इतिहास संस्कृत वाले ने कैसे, संस्कृत सबकी जननी हो गई, पाली कहाँ से आई थी, पाली के समय के शब्दों का प्रयोग कहाँ गया, इतिहास बदल दिया गया। नंबर एक बात। लेकिन चलो बहुत पीछे ना जा करके एकदम इस समय के इतिहास को देखें तो एक लड़ाई तो ये लड़ी गई जो इतिहास की किताबों में दर्ज है। दूसरी लड़ाई पैरेलल बहुत पीछे ना जाएं तो ज्योतिबा फूले अंग्रेजों के सामने, अंग्रेजों के साथ, अंग्रेजों के खिलाफ दोनों लड़ रहे थे और ये बदनाम किया गया कि ज्योतिबा फूले तो अंग्रेजों के साथ थे। डॉक्टर अंबेडकर तो कई बार गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के साथ ना होकर के कांग्रेस के खिलाफ यानी देश के खिलाफ हो गए?
ये नैरेटिव चलाया जाता है।
आज का नया नहीं है कि मेरे खिलाफ नहीं हो तो देश के खिलाफ हो, ये उस समय भी था। लेकिन ज्योतिबा फूले बार बार ये कहते थे कि अंग्रेजों के आने से जो मुक्ति का रास्ता मिला है, कहीं ज्योतिबा फूले ने एक लाइन नहीं लिखी कि अंग्रेज न जाएं। तो जो आज आज़ादी की हम बात कर रहे हैं तो अंग्रेजों से आज़ादी की बात कर रहे हैं ना। ज्योतिबा फूले कहते थे कि ये जो मानसिक गुलामी से आज़ादी है उसका क्या होगा, जो डॉक्टर अंबेडकर के सपनों का भारत बनना था उसका क्या हुआ, भगत सिंह के सपनों का भारत बनना था, पेरियार ने जो विरोध किया था आज़ादी का, अभी ये बात आपके चैनल पे बोल दूं तो पता नहीं क्या बवाल होगा, लेकिन पेरियार के सपनों के भारत में कुछ तो ख्वाब बचा था वो जो नहीं पूरा हुआ।
उसका क्या?
अब नहीं पूरा हुआ इस पर विमर्श हो सकता है, क्योंकि जिनको सत्ता मिली उनके जहन में आज़ादी का वह स्वप्न नहीं था जो इन सारे लोगों ने मिलकर देखा था। मैं मैं भगत सिंह को याद कर रहा हूँ, रेशियल कमेंट है लेकिन फिर भी इसका अर्थ समझिए, गोरे अंग्रेज चले गए और काले बैठ गए तो क्या होगा? आज कौन लोग शासन कर रहे हैं? डॉक्टर लोहिया को याद कर रहा हूँ और सदन में खड़े होकर के नेहरू के खिलाफ, जो कि पीएम थे उस समय, और उसमें उन्होंने कहा कि इस गरीब देश का प्रधानमंत्री एक दिन में पच्चीस हजार रुपये खर्च करता है। समाजवादी देश वह होगा जिसमें सबसे गरीब और सबसे अमीर के बीच एक से दस के ज़्यादा का गैप ना होना चाहिए। और आज गैप कहाँ है? कोरोना काल में 12 करोड़ लोगों की नौकरी चली गई और दो सौ छप्पन गुना मुनाफा कुछ लोगों का बढ़ गया। ये दोनों की आज़ादी एक जैसी क्या है? मुझे इस सवाल का जवाब ये लगता है सुमित जी कि जिनको कुर्सी मिली उनके जहन में न्याय नहीं था, समता नहीं था। संविधान स्वीकार तो कर लिया लेकिन संविधान को वो है ना, वो मोदी जी कहते हैं दिल से माफ़ नहीं कर पाऊंगा, वो दिल से स्वीकार नहीं कर पाए ये लोग। और सत्ता जिन लोगों को मिली उन्होंने न्याय नहीं किया, इसलिए आज वो जो गैर बराबरी दिख रही है वो हमारी आज़ादी को अधूरा बताती है और वो निश्चित रूप से अभी लंबा सफ़र तय करना होगा।
तो बिल्कुल Dr Laxman Yadav, इसके कई कारण हो सकते हैं और हम सबको उन सवालों के जवाब तलाश करने की ज़रूरत है। जब आज़ादी का जश्न मनाएं तो वो भारत क्यों नहीं बन पाया जिसकी हमारे पुरखे कल्पना करे थे, उसके सवालों के जवाब ज़रूर तलाशने चाहिए। मैं आगे बढ़ता हूँ, प्रोफेसर सीमा माथुर हैं। सीमा जी, आज़ादी के 75 साल में, क्योंकि ये भी सपना था कि भारत को बहुत शिक्षा के स्तर पर भी आगे लेके जाना है, दलित बहुजन आदमी को शिक्षित करना है, पिछड़ों को शिक्षित करना है। आप चूंकि एकेडमिया से जुड़ी हुई हैं, एकेडमिक लेवल पे आपको लगता है कि जो दलित पिछड़े बहुजन हैं, आदिवासी समाज के लोग हैं, वो शिक्षा के स्तर पर आगे बढ़ पाए हैं, उनकी भागीदारी की गारंटी हुई है, हमारे कैंपसेस में डाइवर्सिटी आई है, उसको एकेडमिया के लिहाज से आप कैसे देखते हैं?
जी आ, सुमित जी, बहुत अच्छा आ, सवाल है, लेकिन आ, खाली इसका जवाब एकदम से 10 मिनट में या ऐसे नहीं हो सकता, क्योंकि जब हम आज़ादी की बात कर रहे हैं, पूरा सफ़र हम देख रहे हैं 75 सालों का, तो जहाँ तक शिक्षा की बात है तो अगर एनरोलमेंट के आंकड़े उठा कर के देखें तो वहाँ पर हम अगर 100% आंकड़ा देख रहे हैं कि एनरोलमेंट चल रहा है, जो अभी गवर्नमेंट ने जो शुरू किया है कि सबके लिए शिक्षा होनी चाहिए, तो जो हायर लेवल तक, मतलब ट्वेल्थ के बाद, हायर सेकेंडरी के बाद जब कॉलेज में बच्चा पहुंचता है तो वहाँ तक पहुंचते पहुंचते दस बच्चे रह जाते हैं और जब पीएचडी करते हैं तो वहाँ पर एक भी नहीं बचता है। तो ये बहुत ज़्यादा सोचने वाली बात है। और दूसरा, अगर हम लड़कियों की बात करें तो लड़कियों का जो रेशियो है वो तो बहुत ही कम है, और हम लिटरेसी रेट देख लें जहाँ हंड्रेड परसेंट होना चाहिए अगर हम कहें तो, और वहाँ पर कितना हम सिक्सटीज़ के और सेवेंटीज़ के दौर में चल रहे हैं। तो आज़ादी के इस दौर में अगर हम शिक्षा की बात करें, जो सबका एक हक है, जो हमारा संविधान, भारत का संविधान सबको शिक्षा का, बराबर शिक्षा का हक देता है, लेकिन हमें ये सोचना पड़ेगा कि शिक्षा का हक compulsory free and compulsory education fundamental right बना दिया गया, लेकिन क्या वो सबके लिए समान अवसर के तहत वो शिक्षा प्राप्त कर पा रहे हैं? क्या वो शेयर में जो उनका रिसोर्सेज है उसमें वो शेयर ले पा रहे हैं? अभी अगर टेक्निकल एजुकेशन और प्रोफेशनल एजुकेशन की अगर हम बात करें, डीटीयू की बात करें या एम्स की बात करें, वहाँ पर कितनी लड़कियाँ हैं? ना के बराबर लड़कों की संख्या है, लेकिन उसमें भी जो हमारे बच्चे हैं उनकी संख्या बहुत कम है। और दूसरी बात जो है वो आईआईटी और एम्स जैसे जो मुद्दे बहुत आ, आ, रहे आ, आगे, जहाँ पर बच्चों को इंटरनल असेसमेंट में फ़ेल कर दिया गया। और अभी हाल की जो बात है, जेएनयू में जो पीएचडी के लिए छात्रा आई हमारे समाज से, आप सोचिए उसको इंटरव्यू में एक नंबर दिया गया कि जो पढ़ के आई है शुरू से, एमफिल जो करके आई है, और उसको सिर्फ एक नंबर मिलेगा। तो कहीं ना कहीं इस तरह की जो व्यवस्था है, जो ये सोच है कि जो विभेदकारी जो सोच है, जाति पर आधारित जो सोच है, जो ब्राह्मणवादी जो सोच है कि सत्ता में आने ही नहीं देना है, और सत्ता में आएंगे लोग कैसे जब उनके पास शिक्षा होगी, तो इसलिए इनको शिक्षा से ही अलग कर दो, पढ़ने लिखने ही मत दो, तो पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं तो सत्ता पर कब्जा ही नहीं कर पाएंगे।
पढ़ने लिखने मत दो।
और बाबा साहब ने ये सौदे सीधे तौर पर ये बात कही थी कि हम जब तक सत्ता में नहीं आएंगे तब तक हम परिवर्तन की कोई बात सोच भी नहीं सकते, क्योंकि हमारे लोग नहीं होंगे तो हमारे लिए सोचेंगे कैसे।
जी।
और जो सिर्फ राजनीतिक तौर पर जो लोग आए हैं तो वहाँ पर भी ये देखने की ज़रूरत है कि क्या वो सच में एकदम फ्री होकर के वो डिसीजन ले पा रहे हैं या नहीं ले पा रहे हैं, या सिर्फ रिप्रेजेंटेशन नाम मात्र के लिए है, क्योंकि रिजर्वेशन है, पॉलिटिकल जो रिजर्वेशन है, इस वजह से वहाँ पे लोग हैं।
हम्म। खाना पूर्ति कर।
और दूसरी बात ये है कि एकेडमिया में जो रिजर्वेशन है, आज जो लोग हैं वो आप देखिए कितनी वैकेंसी खाली पड़ी हुई है। सिर्फ डीयू की अगर हम बात करें तो मोर देन 5000 वैकेंसी जो है अभी भी खाली है और उस पर इंटरव्यू नहीं हो रहे हैं, कितने साल हो गए तब से।
हम्म, और वो खासकर जो S C S T O B C की बैकलॉग है उसी को नहीं भरा जा रहा।
उन्हीं की उन्हीं की मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि 5000 में आप दूसरा बैकलॉग की तो बात ही नहीं कर रही मैं, बैकलॉग तो पता नहीं कब से खाली पड़ा है, उस पर बात ही नहीं कर रहे। सबसे ज़्यादा रोस्टर में ही खराबी है कि रोस्टर नहीं सही तरह से वो लागू कर रहे हैं और इंटरव्यू नहीं कर रहे हैं। ये तो तो एजुकेशन पर जब पाबंदियां ऐसे लगेंगी स्कूल से लेकर के हायर एजुकेशन तक, तो फिर लोग आ ही नहीं पाएंगे, सत्ता में काबिज नहीं हो पाएंगे। दूसरी बात ये है कि जो ये जातिवादी जो व्यवस्था है, जो संविधान लागू होने के साथ ही ख़त्म हो जाती है कहीं ना कहीं, वो इतने तीव्र गति से लोगों के मन में, दिमाग में, सत्ता में काबिज है कि जाति के नाम पर लोगों के साथ अत्याचार हो रहा है।
जी।
शिक्षा में आप रोहित वेमुला को देख लीजिए, पायल तडवी को देख लीजिए, तो कितने सारे ऐसे केसेस हैं जो शिक्षा व्यवस्था के अंदर सिर्फ इस जातिवादी व्यवस्था के शिकार हैं।
हम्म।
तो ये, और दूसरी बात ये है कि अगर हम अकेडमिया में अगर सिर्फ प्रोफेशनल देखें कि कितने हमारे लोग वहाँ पर पहुँचे हैं, कितने वाइस चांसलर हैं हमारी कम्युनिटी से, ओबीसी, एससी, एसटी, आप देख लीजिए आंकड़े सबके सामने हैं, आते हैं।
जी। हम्म।
तो लोग चाहे कितना भी गाना गाते रहें कि आज़ादी के 75 वर्ष हम मना रहे हैं, अमृत महोत्सव मना रहे हैं, लेकिन हमें फिर से मंथन करने की ज़रूरत है कि हम कहाँ पर हैं, हमारा रिप्रेजेंटेशन कहाँ पर है। तो ये फिर से सोचने की ज़रूरत है। और तभी हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे पुरखे रहे, खास करके जो लक्ष्मण जी ने भी जो नाम लिए, बाबा साहब का नाम लिया, पेरियार का नाम लिया और सावित्रीबाई फुले का नाम मैं ऐड करना चाहूँगी, फातिमा शेख का, तो ये सब वो लोग हैं जिन्होंने शिक्षा को सबसे बड़ा हथियार बताया हमारे हाथों में सत्ता पे काबिज होने के लिए, और वही हमसे कहीं ना कहीं छीना जा रहा है।
बिल्कुल।
आप देखिए जाति व्यवस्था, बच्चे छोटे छोटे क्या जानते हैं कि मिड डे मील में कोई जो है वो दलित महिला खाना बना रही है, वो बच्चे बाइकआउट कर रहे हैं उसका कि हम नहीं खाना खाएंगे इसका बना।
हम्म। तो 75 साल में भी बदला नहीं मामला।
बिल्कुल नहीं बदला है, ये तो अभी की ताज़ा तरीन घटनाएं हैं। दूसरा, एट्रोसिटीज़ कितनी लगातार बढ़ती जा रही है, सिर्फ महिलाओं पर नहीं, एससी एसटी पूरा समाज जो बहुजन समाज है उस पर, और उसमें दलित महिलाओं के ऊपर तो आ, चर्चा ही बहुत कम होती है, कहीं ना कहीं उनको पूरा छोड़ दिया जाता है, या फिर एक सिंपल आ, जो है ये कह दिया जाता है कि बहुजन समाज पर जो है वो कुछ एट्रोसिटीज़ की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं।
हम्म।
लेकिन उन सबको डिफरेंट तरीके से, अलग तरीके से देखने की ज़रूरत है, एक नज़रिया के साथ, तभी हम कह पाएंगे कि सच में इस आज़ादी का पूरा जो रास्ता हमने तय किया है उसमें हम किस पायदान पर और कितने ऊंचे उठ पाए हैं और हमें कहाँ जाना है।
कहाँ जाना।
तो ये बिल्कुल शिक्षा के तौर तौर पर मैं यही कहना चाहूँगी शिक्षा के क्षेत्र में कि कहीं ना कहीं ये जो जातिवादी जो व्यवस्था है, जो वर्णवादी व्यवस्था है, उसने आ, हमें रोक के रखा है। हालांकि संविधान ने हमें वो अधिकार दिया है, लेकिन फिर भी एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि हमको वो अपॉर्चुनिटी मिली, अवसर मिली, तो हम वहाँ तक आगे बढ़ पाए। लेकिन ये लोग पूरी तरीके से रोकना चाहते हैं कि ये लोग आ ही नहीं पाए शिक्षा में।
आ ही ना पाए।
बिल्कुल।
और आ, सही में ज्योतिबा फुले साहब ने बहुत सही से कहा था कि विद्या बिना मति गई, मति बिना गति गई, गति बिना वित्त गया, वित्त बिना शूद्र भय, और इतने सारे अनर्थ का विद्या ने किए। तो सारी लड़ाई शिक्षा की है और बहुत आपने अच्छे ढंग से समझाया कि 75 साल बाद भी क्या हालात हैं। शिक्षा के अलावा एक बहुत ज़रूरी सवाल आता है आर्थिक पहलू का, क्योंकि हमारे साथ बीना पलिक्कल हैं और इनका जो संगठन है एनसीडीएचआर, वो हर साल जब बजट आता है तो उसकी समीक्षा करता है कि दलित बहुजन पिछड़ों के लिए उस बजट में कितना एक अमाउंट रखा गया है, कौन सी योजनाओं में कितना खर्च होगा। तो आर्थिक पहलू के तौर पर नज़र रहती है इनके संगठन की, बहुत शानदार काम है। बीना, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ये भी कहते हैं कि आपको सामाजिक और राजनीतिक आज़ादी के साथ-साथ आर्थिक आज़ादी भी चाहिए आपको, क्योंकि अगर आप आर्थिक रूप से सक्षम नहीं होंगे तो बाकी के बेमानी हो जाती है, उसका कोई मतलब है नहीं। आपको लगता है कि खासकर वंचित समाज पिछले 75 साल में आर्थिक तौर पर मजबूत हुआ, उनको वाकई आर्थिक तौर पर आज़ादी मिली है? आर्थिक पहलू को कैसे देखती हैं आप?
तो अगर पॉलिसी लेवल पे अगर आप देखा जाए तो इंडिया में बहुत पॉलिसीज़ हैं।
हम्म।
मतलब शायद हर चीज़ आप ले लीजिए पॉलिसी है। तो वैसे ही एक गाइडलाइंस पॉलिसी है जहाँ पे जितना बजट इस देश का है उससे पॉपुलेशन प्रोपोर्शनेट आवंटित होना चाहिए।
जी।
तो 16 प्रतिशत दलितों के लिए और 8 प्रतिशत आदिवासियों के लिए। ये पॉलिसी है, काफ़ी सालों से 1974 से शुरुआत हुआ है। लेकिन अगर हम बजट कितना पैसा आ रहा है, बहुत ब्यूटीफुली शायद बहुत शानदार तरीके से बजट तो आवंटित होता है, कम होता है हालांकि, लेकिन आवंटित होता है।
हम्म। जी।
उसमें से कितना बजट हमारे समुदाय तक कितना पहुंचता है, मात्र चार प्रतिशत दलितों के लिए और तीन प्रतिशत आदिवासियों के लिए।
हम्म। हम्म।
बाकी बजट किधर है? ऑलमोस्ट एक लाख तकरीबन I think one point four, one lakh forty thousand कुछ है बजट। तो ये बाकी बजट कहाँ जा रहा है?
जी।
यूरिया सब्सिडीज दलितों के लिए। किसके पास ज़मीन है कि यूरिया सब्सिडी से, वो भी एक दो करोड़ नहीं, पाँच हज़ार करोड़।
हम्म।
इलेक्ट्रिसिटी के लिए, स्विमिंग पूल्स, पिछले सालों में हम लोग एनालिसिस किया है कि स्विमिंग स्विमिंग पूल्स बना बनाने के लिए, हेलीपैड, बंदूक के जो गन गन्स, बंदूक लेने के लिए, बंदूक नहीं उसका जो ये होता है, हाँ गोलियाँ, वो लेने के लिए।
गोलियां?
तो ये सब सिर्फ दलित और आदिवासी बजट से क्यों ले रहे हैं?
हम्म।
क्या जनरल बजट से आप नहीं ले सकते ये पैसे? ये जो स्टेडियम यहाँ पे बना है दिल्ली में, जो कॉमनवेल्थ के लिए बनाया था, वो पूरा दलित और आदिवासी बजट से लिया गया है, दिल्ली बजट से।
इसका मतलब ये आप कह रही हैं कि वो जो बजट एलोकेट हुआ था उसको खर्च ना करके डाइवर्ट कर दिया।
डाइवर्ट कर रहे हैं। तो डाइवर्शन एक एक वेरी कॉमन चीज़ है, उनसे उन उनको कोई लेना देना नहीं है कि ये जो बजट हमें कुछ एक प्रोजेक्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, तो बजट क्या दलित आदिवासियों के पैसे हैं, उनको तो नहीं चाहिए ये पैसे, तो वो पैसे डाइवर्ट होता है। यही एक चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है जो शिक्षा की हम लोग हमेशा आ, कहते हैं कि शिक्षा ही एक वाहन है जहाँ से हम लिबरेट हो हो, हो, हो सकते हैं। पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप ही ले लीजिए, उसका छः लाख स्टूडेंट्स है टोटल स्टूडेंट्स जो 2017-18 में शायद उनका छः लाख स्टूडेंट्स को वो मिला है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप। और सरकार ने ये सोचा कि इसको हम ख़त्म करें पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप। तब सारे ऑर्गेनाइजेशन ने कैंपेन करके जब वापस फाइनेंस मिनिस्ट्री ने वापस वो बोला कि ये हम लोग ख़त्म नहीं करेंगे, सात हज़ार करोड़ हर साल हम लोग इसके लिए आवंटित होगा, वो पूरा उनके ही उनके ही बोलना है कि हम सात हज़ार करोड़ देंगे। पिछले साल पाँच हज़ार करोड़ दिया था। तो कटौती, बजट कटौती में बहुत होता है, ये दूसरी बात। तीसरी है कि जो आवंटित हुआ है बजट, जितना पैसा है वो लोगों के अकाउंट्स में नहीं पहुंचते हैं, स्टूडेंट्स के अकाउंट्स में नहीं। कितने स्टूडेंट्स हैं कि सिर्फ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप नहीं मिला है इसलिए उनका एजुकेशन ख़त्म नहीं हो रहा है।
हाँ, अभी हाल ही में पंजाब से डेटा आया था कि छह लाख बच्चों के नाम कट गए।
जी जी जी, बिहार में तीन चार साल से वहाँ पे पीआईएल भी फाइल हुआ था कि चार साल से स्कॉलरशिप ही नहीं दे रहे। महाराष्ट्र में स्टॉप हुआ है। जो स्कीम्स, जो योजना है, जैसे नेशनल ओवरसीज स्कॉलरशिप है, थर्टी सिक्स करोड़ है, बहुत ही कम है, कितने लोगों, कितने स्टूडेंट्स को मिल सकता है वो स्कॉलरशिप। लेकिन उसका रूल्स भी बदले हैं। क्या रूल्स बदले हैं कि हम इस देश की जो हिस्ट्री और सोशल कल्चरल चीज़ें पे हम कोई रिसर्च नहीं कर सकते, मतलब दलित इश्यूज पे हम बेसिकली रिसर्च नहीं कर सकते।
रिसर्च नहीं कर सकते हैं।
तो एक तरफ से आप बोल रहे कि इतने सारे अच्छे योजनाएं हैं, लेकिन दूसरी तरफ से आप इसका पूरा बदलाव हो रहा है कि हम इसको प्राप्त नहीं करें। तो उस पे ही एक संघर्ष जारी है कि जो पुराना जैसे नेशनल ओवरसीज स्कॉलरशिप है उसको लेकर आए, ये भी एक संघर्ष है।
ये भी एक संघर्ष है और आर्थिक तौर पर तो योजनाएं तमाम बनती हैं जैसे कि बीना बता रही थी, लेकिन वो धरातल पर कैसे पहुंचती हैं वो जब हम आसपास नज़र दौड़ाते हैं तो हमें समझ आ जाता है। डॉक्टर जितेंद्र मीणा के पास मैं आना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, ये आ, हम खासकर आदिवासी समाज को देखते हैं कि पिछले सालों में उनके ऊपर उत्पीड़न और उनकी संपदा को लूटने का जो काम है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है। खासकर पोस्ट ग्लोबलाइजेशन के दौर में हम देखते हैं कि वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है। तो आज़ादी के परिभाषा में समेट कर जब हम कहते हैं कि भारत को एक समावेशी राष्ट्र बनाना है, मिलजुल कर रहने वाला राष्ट्र बनाना होता है, तो आदिवासियों को कहाँ खड़े पाते हैं? उस आइडिया ऑफ इंडिया जो है हमारा, उसमें आदिवासियों को कहाँ खड़े हुए देखते हैं? और पिछले दिनों जो ये सब हो रहा है उसकी उसको कैसे आप एक चुनौती मान रहे हैं?
सुमित जी, अगर हम लोग आइडिया ऑफ इंडिया की बात करें तो जो आइडिया ऑफ इंडिया मार्केट में फ्लोट कर रहा है वो आइडिया ऑफ इंडिया दरअसल आदिवासियों का आइडिया ऑफ इंडिया नहीं है। पहली चीज़ तो ये जान लीजिए। वो मेन स्ट्रीम में कुछ लोग, जिसे सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम कहा जा रहा है, जो बढ़िया एसी कमरों में बैठ रहे हैं, बढ़िया अच्छा खा रहे हैं, अच्छा पी रहे हैं और अच्छी जगहों पर मौजूद हैं, सरकारों में अच्छे संस्थानों में आ, उसके मुखिया बन कर के बैठे हैं, बड़े राजनेता हैं, उनका आइडिया ऑफ इंडिया है दरअसल। आदिवासियों के आइडिया ऑफ इंडिया की अगर हम लोग बात करेंगे तो वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। आदिवासियों का आइडिया ऑफ इंडिया कहता है कि इस देश में जितने भी लोग हैं, वो आदिवासी हों चाहे गैर आदिवासी हों, तमाम लोग एक कलेक्टिवली सामूहिकता में सहअस्तित्व के साथ जिंदा रहें, साथ साथ आगे बढ़ें, कोई उसमें पीछे छूट ना जाए। और इसीलिए आ, हम लोग देखते हैं कि जब संविधान सभा के भीतर बहस चल रही होती है और जयपाल सिंह मुंडा एक बात कहते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन के नाम से जो अंग्रेज़ों को भगाने का जो ये जो मुहिम चला है, ये तो बहुत नया नया फैशन में है। अगर आदिवासियों के हिसाब से वो कहते हैं कि अगर आदिवासियों के हिसाब से मैं बात कहूँ तो अंग्रेज सबसे क्योंकि आखिरी में आए हैं और वो अब सबसे पहले जा रहे हैं तो वो जाएं और उसके बाद जितने भी लोग बाहर से आए हैं उन सबको भी बाहर जाना चाहिए, इंक्लूडिंग आर्यंस तक, वो इस बात को कहते हैं। लेकिन उसके साथ साथ वो आगे एक बात कहते हैं कि हम आदिवासी लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे कि हम कहें कि जो लोग आ गए हैं वो बाहर चले जाएं। जो आज की तारीख में जो लोग मुसलमानों को बाहर भगाने की बात करते हैं, कुछ और लोगों को बाहर भगाने की बात करते हैं, आदिवासी उसके खिलाफ में खड़ा हुआ है, क्योंकि आदिवासी सहअस्तित्व में विश्वास करता है, भाईचारे में विश्वास करता है। और इसीलिए संविधान सभा के भीतर उसी मीटिंग में जयपाल सिंह मुंडा एक बात और कहते हैं, जब संकल्प प्रस्ताव पेश किया जा रहा होता है और जब संकल्प प्रस्ताव में लोकतंत्र की बात कही गई थी, तब कहा गया था जयपाल सिंह मुंडा के द्वारा कि ये संकल्प प्रस्ताव आदिवासियों को लोकतंत्र नहीं सिखाने जा रहा है, क्योंकि आदिवासी इस धरती के सबसे लोकतांत्रिक लोग हैं और आर्यों की फौज है जो इस देश में लोकतंत्र को खत्म कर रही है। तो अगर किसी को लोकतंत्र सीखना है तो आर्यों की फौज को सीखना है और वो आदिवासियों से सीखने की जरूरत है। ये बात वो वहां पर कहते हैं। अब आते हैं कि किस तरीके की संसाधनों की लूट आज की तारीख में चल रही है। ये जो आइडिया ऑफ इंडिया है, दरअसल आइडिया ऑफ इंडिया में हो ये रहा है कि जितना भी रिसोर्सेज है उन रिसोर्सेज में स्टेट अपना कंट्रोल कर ले या कुछ इंडिविजुअल्स या एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स उन रिसोर्सेज पर कंट्रोल कर ले। आदिवासियों के भीतर देखेंगे तो पाएंगे कहीं पर भी प्राइवेट प्रॉपर्टी का नोशन नहीं है। कभी भी उन्होंने ये क्लेम नहीं किया कि ये जमीन मेरी है और इस पर मेरा मालिकाना हक है। उन्होंने क्लेम किया कि ये जमीन हमारी है और हम सब का इस पर मालिकाना हक है और हम सब लोग सामूहिकता के साथ इसका उपयोग करेंगे जितनी हमें जरूरत होगी। ये बात आदिवासी लगातार कहते आ रहे थे और इसीलिए हम देखते हैं कि 1864 में जब अंग्रेजी हुकूमत आ गई थी यहाँ पर, उससे पहले से आ गई थी, लेकिन जब वन नीति बनाई थी, फॉरेस्ट पॉलिसी जब बनी थी, उस समय का डेटा कहता है कि इस देश के आदिवासियों के पास में इस, इस पूरी की पूरी टेरिटरी की 50% लैंड की ऑनरशिप थी। उस समय उस पर वो अपना दावा करते थे, दावा कर रहे थे, जिसको वो प्रोटेक्ट कर रहे थे। 1927 तक आते आते जब सेकंड टाइम फॉरेस्ट पॉलिसी बनी, वो घट करके 35% रह जाती है। मीन्स वो जमीन आदिवासियों से छीन करके अंग्रेजों ने अपने कंट्रोल में ले ली। 1980 में जब आज़ादी के बाद फिर से फॉरेस्ट पॉलिसी बनी, वो जमीन घट करके 21% आ जाती है। और उसके बाद जैसे जिस ग्लोबलाइजेशन की बात आप करते हैं, लिबरलाइजेशन की बात करते हैं, उसके बाद तो लगातार हमले चल रहे हैं। हम देखने को मिलेगा कि इस देश में आज़ादी के बाद कहा गया था कि लैंड रिफॉर्म किए जाएंगे, लैंड की ऑनरशिप होगी, लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। आदिवासियों के मामले में आप देखेंगे तो पाएंगे कि उन्हें ऑनरशिप नहीं दी गई। आज़ादी के बाद पहली दफा 2006 में फॉरेस्ट राइट एक्ट आया था, जिसके तहत कहा गया था कि आदिवासियों को जमीन पर मालिकाना हक दिया जाएगा। ये पहली दफा था। जानकर के हैरानी होगी कि इस काम को करने के लिए कहा गया था कि ग्राम सभाएं जो होंगी, जो पेसा एक्ट 1996 के तहत बनी हुई थी, वो ग्राम सभाएं अप्रूवल देंगी कि ये व्यक्ति, इसका परिवार पिछली तीन जनरेशन, एक जनरेशन की 25 साल उम्र लगाई गई थी उस एक्ट में, अगर उस लैंड पर 75 सालों से रह रहा है तो उसे जो है उस लैंड की ऑनरशिप दी जाएगी। आप एक चीज सोचिए, वो फॉरेस्ट राइट एक्ट जो फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है आपका 2006 में आया, और 2007 में उस एक्ट के खिलाफ तीन एनजीओ जो इस देश के पूंजीपतियों ने खड़े किए हुए थे, जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के नाम से एक तो एनजीओ था, एक कोई टाइगर के नाम से था और एक कोई और एक एनजीओ था जो भालू वगैरह बचाता था। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने अपनी केस फाइल किया। उन्होंने कहा जंगलों में जो इन जंगलों में जो जीव जंतु रह रहे हैं, इस उनका जो इको जो जो बायोडाइवर्सिटी सिस्टम है, इकोसिस्टम है, वो खराब हो रहा है। अगर इन्हें ऑनरशिप दी गई तो जंगली जानवरों को इनसे खतरा होगा। ये कितनी कैसी दुर्भाग्यपूर्ण बात थी कि पूरी दुनिया में लगभग जितने भी आदिवासी, लगभग उनके पास 22% हिस्सा है, पूरी दुनिया की मैं बात कर रहा हूं, लेकिन उसमें 80% बायोडाइवर्सिटी वो प्रोटेक्ट करते हैं इस पूरे के पूरे प्लेनेट की, 80%। और उसी के खिलाफ आप देखते हैं कि यहां कहा जा रहा है कि वो बायोडाइवर्सिटी के लिए खतरा है, और वो केस, केस चलता है और 2019 में जाकर के उसका फैसला आता है और उस एक्ट के तहत मात्र इस देश में सिर्फ 42 लाख एप्लीकेशंस आते हैं, जिसमें इंडिविजुअल के साथ साथ कलेक्टिव भी जो है ऑनरशिप के पट्टों की दावेदारी की गई थी, एप्लीकेंट्स थे। लेकिन आपको जानकर के हैरानी होगी कि 11 से करोड़ से ज्यादा आदिवासी हैं, सिर्फ 19 लाख लोगों को जो है पट्टे दिए गए। 19 लाख, 11 करोड़ का आप डेटा निकाल करके देखिए, लगभग 9% भी नंबर नहीं बैठता है, वो 9% भी नहीं है अगर फैमिलीज के हिसाब से भी देखें तो। तो ऐसे में आपको पता चलेगा कि रिसोर्सेज उसके हाथ से छीन लिए गए। 2022 में फिर से फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आ रहा है, उसको डाइल्यूट कर दिया गया है, ग्राम सभाओं के अधिकारों को खत्म कर दिया गया है। अब कहा जा रहा है कि ग्राम सभा की परमिशन की जरूरत सरकारों को नहीं पड़ेगी, सीधे कंपनियां या सीधा एडमिनिस्ट्रेशन उनकी जमीनें छीन सकता है। आपको एक चीज मैं बता देना चाहता हूं, ये जो लड़ाई आज चल रही है जो रिसोर्सेज की, संविधान सभा की जब बहस चल रही थी, आर्टिकल 13 की बहस के तहत जयपाल सिंह मुंडा ने एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि आदिवासियों के पास जो लैंड है उसे मूल अधिकारों में शामिल किया जाए, अन्यथा मेरे लोगों को दिक्कतें होंगी, मेरे लोगों को आप नहीं टिकने दोगे, क्योंकि मेरे लोग आपके इस सिस्टम से ना वाकिफ हैं, उन्हें इस सिस्टम की बारीकियां, इसकी चालाकियां नहीं मालूम है, इसलिए हमारे हमारे लैंड की ऑनरशिप दे दी जाए मूल अधिकारों के तहत। लेकिन उसे रिफ्यूज कर दिया गया। यही लड़ाई थी जिसे आप याद करेंगे 1910 और 11 में, जब कोमरम भीम आदिलाबाद और उस डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना और छत्तीसगढ़ और झारखंड के हिस्से में कहते हैं जल जंगल और जमीन का नारा वो देते हैं। यही लड़ाई बिरसा मुंडा लड़ रहे होते हैं, यही लड़ाई तिलका मांझी भागलपुर में लड़ रहे हैं, यही लड़ाई जो है हम देखते हैं रघुनाथ राव शंकर राव लड़ रहे हैं, टंट्या मामा लड़ रहे हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे पूरे देश का आदिवासी इस लड़ाई को अल्लूरी सीताराम राजू लड़ रहे हैं।
लेकिन वो लड़ाइयाँ संविधान सभा तक आते आते उनकी बात को जब हम लोग थर्टी आर्टिकल थर्टीन की बहस को कर रहे होते हैं, तब कहा जाता है कि जब आदिवासियों के ऊपर जो कमेटी बनी हुई है, जो कि एक गैर आदिवासी अपर कास्ट ब्राह्मण गोपीनाथ बारदोलोई जो असम के केस में थे, जो नॉर्थ ईस्ट के मसले को देख रहे थे, और इधर जो है ठक्कर साहब जो गुजरात के ब्राह्मण थे, वो आदिवासियों के ऊपर जो कमेटी बनी थी उसकी चेयरमैनशिप कर रहे थे। कहा गया था कि ये जब कमेटी अपनी रिपोर्ट देंगी तब आदिवासियों के सवालों को लिया जाएगा। और उन कमेटियों की रिपोर्ट तक आते आते आप देखेंगे पता चलेगा कि पूरा खेल पलट दिया गया। मूल अधिकार से लेकर के तमाम तरीके की बहसें चली गई और उसका खामियाजा आज इस देश का आदिवासी उठा रहा है कि तमाम संसाधन उससे छीन लिए गए। जो उसकी लड़ाई थी, जिसके ऊपर उसका सर्वाइवल टिका था, जिसके ऊपर उसकी कल्चर टिकी हुई थी, वो जमीन है, वो उसका जंगल और वो उसकी जमीन, उसका जल, पहाड़ सब छीन लिया गया और लगातार छीना जा रहा है। और यही सबसे बड़ा संकट है कि जो हमारा हुक्मरान आज की तारीख में है, जिससे ये उम्मीद की गई थी, जो आइडिया ऑफ इंडिया की आप बात कर रहे थे शुरू में, उसके आइडिया ऑफ इंडिया में आदिवासी है ही नहीं। दरअसल उसके अगर आइडिया ऑफ इंडिया में आदिवासी होते तो विकास की परिभाषाएं, ये नेशन बिल्डिंग की पूरी प्रोसेस आदिवासियों से शुरू होती, आदिवासी उसके सेंटर में होते। लेकिन आज की तारीख में आदिवासी उसके सेंटर में नहीं है, उसे एक आंकड़ों में बना करके रख दिया गया है। और इसीलिए आज की तारीख में आप देखेंगे कि इस देश का आदिवासी, चाहे वो हसदेव में हो, सिलगेर में हो, नेतरहाट में हो, राजस्थान हो, गुजरात हो, एमपी हो, लगातार एक बात कह रहा है, I am not your data. मैं तुम्हारी फाइलों में बंद आंकड़ा नहीं हूं, मैं तुम्हारे जनगणना रजिस्टर में दर्ज आंकड़ा नहीं हूं, मैं इस देश का आदिवासी हूं, मैं इस देश का मूल निवासी हूं और मेरा इस देश पर पहला हक है।
आदिवासी मसले की जो चुनौतियां थी, वैसी मसले हम दलित आइडेंटिटी के साथ भी देखते हैं, खासकर जाति के सवाल पर। आ, मैं कुछ आंकड़े देख रहा था पिछले 75 साल में कि भारत में जो कास्ट एट्रोसिटी हुई है, पच्चीस हज़ार से ज़्यादा दलितों की हत्या सिर्फ जाति की वजह से हुई, उतने ही नंबर बलात्कारी के हैं, रेप के हैं महिलाओं के खिलाफ। और पिछले 75 साल पे जब मैं नज़र डालता हूं तो लक्ष्मणपुर बाथे, खैरलांजी, अभी हाथरस, इस तरह के मामले हमारे सामने आते हैं। जाति के सवाल पर, जाति उत्पीड़न के सवाल पर बीते 75 सालों को आप कैसे देखती हैं?
बहुत महत्वपूर्ण सवाल है ये, आ, क्योंकि जो भारतीय समाज है वो बेहद जो जिसे कहेंगे कि ब्राह्मणिकल पितृसत्तात्मक समाज है। सिर्फ पितृसत्तात्मक नहीं है, ब्राह्मणिकल ब्राह्मणवादी पितृसत्तात्मक समाज है। उसके साथ साथ वो सामंतवादी समाज है, जिसमें कि खासकर जो दलित स्त्री है उसकी देह को भोग के मा, ये मानते हैं कि वो भोगने लायक है। और इसलिए हम देखते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं, जैसे हम फूलन देवी को देखते हैं और जिस तरीके से उन पे टॉर्चर हुआ, अत्याचार हुआ और अंत में उनको बंदूक उठानी पड़ी, है ना, और उनको अपने जो जिन्होंने उन पे जुल्म किया उनको मार दिया। तो जो एक समाज की जो मानसिकता है दलित स्त्रियों के प्रति वो बहुत ज़्यादा, मैं कहूँगी कि एक जैसे हम ये कहते हैं कि सवर्ण महिलाओं की जो लड़ाई है वो घरेलू हिंसा के खिलाफ है, घरेलू हिंसा बहुत होती है उन पे, लेकिन जो दलित आदिवासी स्त्री है उस पर सामाजिक हिंसा बहुत होती है। और सामाजिक हिंसा में रेप, बलात्कार, रेप, मर्डर, छेड़खानी, इवन मैं एक बार का आपको उदाहरण दूँ, बल्लभगढ़ दिल्ली के पास है, बहुत पास है, और वहाँ ये हुआ था कि एक गर्भवती स्त्री थी, उसका सात महीने का बच्चा था, तो उसके पति ने मजदूरी करने से मना कर दिया, बंधुआ मजदूरी, बेगारी, तो जो जमींदार थे उन्होंने उसकी पत्नी के पेट पे लात मारी और वो पत्नी इतनी बीमार रही, खैर अल्टीमेटली बच्चा तो ठीक ठाक हुआ। तो उस घर में हम जो थे वो एशियन एज की पत्रकार और मैं कई घरों में गए जहाँ ये पता चला कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ लड़कियों के साथ छेड़खानी ना हुई हो, और रीज़न वहाँ टॉयलेट नहीं है। जो दलित बच्चियाँ हैं, जो दलित परिवारों में जो महिलाएं हैं, वो खुले में शौच जाती हैं और खुले में जो है वो वहाँ पर जो सब जो सवर्ण परिवार हैं, जो अपर कास्ट परिवार हैं, उनके घर टॉयलेट हैं, लेकिन दलित परिवारों में टॉयलेट नहीं है और वहीं पर उनके साथ बहुत बदतमीजी होती है। और जब वो हम उसके बाद हम थाने भी गए, जब वो उस महिला का, तो वहाँ पे इतना कैजुअल लिया जा रहा था कि इनकी तो आदत है, तो रोज़ ही केस आते हैं, हम किस किस को सुने, इनको मुआवजा चाहिए इसलिए केस दर्ज कराते हैं। तो ये वहाँ पे पुलिस का एटीट्यूड था। तो जो हमारे समाज का जो नज़रिया है वो दलित महिलाओं के प्रति बहुत ख़राब है। तो इसलिए मुझे लगता है कि जो अत्याचार के आंकड़े हैं और जो है वो रोज़ इस तरीके से बढ़ रहे हैं, लेकिन एक कारण जो मुझे लगता है वो है प्रतिवाद, प्रतिरोध। जिस तरीके से समाज में इन अत्याचारों के प्रति प्रतिरोध बढ़ा है, विरोध बढ़ा है और जो सार्वजनिक आक्रोश बढ़ा है, तो वो जो जो क्योंकि इस देश में जातिवाद इतना गहरा है, इतना गहरा है कि वो ये सोच ही नहीं सकता कि कोई भी, कि उसके सामने कोई, देखिए हम बाईसवीं सदी में पहुंच गए, चांद पे पहुंच गए, चांद पे ज़मीन खरीदने लगे हम, लेकिन हम जो जो सवर्ण जाति की या अपर कास्ट की जो मानसिकता है वो अभी भी ये चाहती है कि दलित जो है वो पैरों में बैठे, ज़मीन पे ना, ज़मीन पे बैठे, खाट पे ना बैठे। तो और ये सिर्फ ऐसा नहीं कि ये गाँव की मानसिकता है, ये शहरों की भी मानसिकता है। हम देख सकते हैं हमारे बहुत सारे प्रगतिशील साथी, ये साथी अभी कुछ दिन पहले लल्लन टॉप पे एक जो बाई थी, काम वाली थी, उसके लिए किस तरीके से एक बहुत ही पत्रकार, ललन टॉप के पत्रकार ने कितने ख़राब शब्दों में उसका पूरा ब्यौरा लिखा कि वो क्या ऐसे नहीं बर्तन धोती, वैसे नहीं धोती। जो कास्ट है, जो ये हमारे दिमाग में जो बैठी है और दिमाग में बैठ के जो पोजीशन करती है कि ये व्यक्ति इस तरीके से, और मुझे लगता है कि हम सिर्फ उन आंकड़ों पे जाते हैं जो जिसमें शारीरिक हिंसा होती है, मानसिक हिंसा के तो कोई आंकड़े ही नहीं है, कोई भी आंकड़े उपलब्ध नहीं है कि किस तरीके से रोज़ बरोज़ जो दलित औरतें काम पे जा रही हैं उनके साथ किस तरीके से व्यवहार हो रहा है। ना कोई आ, मैं कहूँगी कि ना उस तरीके का कोई आ, जो द, जैसे आयोग बने हैं, जो महिला आयोग बने हैं, ना उनमें कोई ऐसा दलित महिलाओं के लिए प्रकोष्ठ बना है, ना उनमें कोई दलित महिलाएं मेंबर उस तरीके से दिखती हैं कि जो कांड होते ही मतलब वो जो अगर ऐसा कांड हो जाए जिसमें एक नॉन दलित परिवार हो तो सारा समुदाय टूट पड़ता है, लेकिन एक दलित परिवार के साथ जो अत्याचार होता है उसे सारे लोग चुप्पी लगा जाते हैं, ऊपर से लेके नीचे तक चुप्पी लगा जाते हैं और ये सोच के कि ये इनके रोज का काम है। और इसका कारण यही है कि जो हमारे सम, जो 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 क्या कहते हैं दिमाग में जो मानसिकता बैठ गई है, जो जाति की जो मानसिकता है, जब तक उस पर प्रहार नहीं होगा, उस पर प्रहार करने की बहुत ज़रूरत है। और दुख तो इस बात का, जब जब हम प्रहार करते हैं तो कहते हैं तुम जातिवादी हो, और जब वो और जब वो खुद करते हैं, हम एक बार भी अगर हम बोलें कि दलितों का उत्थान होना चाहिए, आदिवासी औरतों को, तो वो कहते हैं अरे देखो ये तो जाति की बात करने लगे, समाज में जाति तो है ही नहीं, है ही नहीं समाज में जाति, ये लोग जाति को बढ़ावा दे रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से हो, साहित्य में हो तो दलित साहित्य को बोलेंगे ये दलित साहित्य कैसे हो गया, तुमने तो साहित्य के भी टुकड़े कर दिए, तुमने तो राजनीति के भी टुकड़े कर दिए, तुम तो राजनीति में जाति लिया, जैसे कि वो अपने आंकड़े उठा के नहीं देखते कि पूरी एक ही जाति के लोग जो
साहित्य तो साहित्य होता है।
राष्ट्र का मतलब जनेऊ होता है।
वो हैं, वो जो है वो एक ही जाति के लोग धड़ाधड़ पूरे परिवार, उनके परिवार की महिला भी पॉलिटिक्स में आई, वो खुद भी पॉलिटिक्स में आई, उसके पोते पोतियाँ सब लोग एक ही तरह से पॉलिटिक्स में आ रहे हैं। लेकिन अगर कोई दलित महिला आ गई है तो उसके लिए अपशब्दों का प्रयोग करेंगे। जब ये मुख्यमंत्री जो हमारी मायावती जी के लिए ख़राब शब्दों का इस्तेमाल कर सकती, तो आप सोचिए एक आम दलित औरत की क्या स्थिति होगी जब उनके लिए ये बहुत ही भद्दे, राबड़ी देवी के लिए भद्दे शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, मायावती के लिए भद्दे शब्द, और अभी तो देखिए इनके हमारे जो राष्ट्रपति बने उनके लिए भद्दे शब्दों का इस्तेमाल कर दिया था।
क्या स्थिति
एक, एक आ, क्या बोलते हैं गोपाल कौन है वो आ, जो आ,
बिल्कुल हुआ।
अधीर रंजन चौधरी।
आ, नहीं वो दूसरा है जिसने उन्होंने द्रौपदी को द्रौपदी की तरह तुलना कर दिया है ना, जो जो भयानक फिल्में बनाते हैं, जो भयानक फिल्में बनाते हैं गोपाल क्या नाम है उनका, तो उस तरीके से वो आ, मतलब रा,
हम्म बहुत अपशब्द कहे गए, मीडिया जगत से लेके राजनीति से लेके।
राम गोपाल
राम गोपाल वर्मा, मतलब वो हमारे राष्ट्रपति तक को नहीं छोड़ रहे हैं, है ना, राष्ट्रपति को नहीं छोड़ रहे, मुख्यमंत्री तो आम औरतों की हमारी तो बात ही क्या है, जो महिलाएं काम पे जाती हैं, जो खेतों में है, जो सड़कों पे है, जो मजदूरी करती हैं, उनके साथ तो ये लगता है जैसे कि वो बात है। पायल तड़वी का केस इन्होंने उठाया, पायल तड़वी है, फिर राजस्थान की जो बच्ची थी उसको उन्होंने जो मेघना, मतलब कि जो बच्चे मेरिट में आते हैं ये उनका कत्ल करते हैं, मेरिट में आने वालों का, ताकि ये आगे ही ना बढ़ पाए। तो एक तरह से ये जो है ना सिर्फ जाति नहीं है, जाति के साथ साजिश भी शामिल है। तो और मैं इसको कहती हूँ विकृत मानसिकता, और ये विकृत मानसिकता ढाई हज़ार साल से चली आ रही है और ये ख़त्म नहीं हो रही। और मुझे लगता है कि इसका विकल्प यही है कि एक सशक्त लड़ाई सबको मिलके जाति के खिलाफ लड़नी पड़ेगी, जो कि हमारे से बहुत लोग सहमत नहीं होते हैं, तमाम प्रगतिशील साथी सहमत नहीं होते, वामपंथी सहमत नहीं होते, लेकिन हमारा मानना है कि जब तक जाति की लड़ाई नहीं लड़ी जाएगी, क्योंकि दलितों के पास ना तो ज़मीन है, ना जंगल है, कुछ भी नहीं है उनके पास। वो हमेशा से जो अपर कास्ट है उनकी मार खाते आए हैं, उनसे पिटते आए हैं, उनके पास तो अपना शरीर तक अपना नहीं है। तो दलितों की लड़ाई तो बहुत ही अलग है, ना उनके पास खेत है, ना खलियान है, ना घर है, ना जंगल की जो पेड़ है, ना नदी है, कुछ भी नहीं है उनके पास। तो इसलिए ये लड़ाई इतनी कठिन है कि उनके साथ खड़ा भी कोई नहीं होता है। और उनकी लड़ाई जो है ऐसी लड़ाई है जिसमें उनको खुद अपने लिए लड़ना पड़ता है, उनके अपने इतिहास को खुद टटोलना पड़ रहा है, वो अपने इतिहास खुद खोज रहे हैं, अपने नायक खुद खोज रहे हैं। उनके लिए कोई बाहर का व्यक्ति भी सहानुभूति नहीं जताता। वो इसलिए नहीं जताता कि जिस दिन उसने कहा कि तुम्हारे साथ अन्याय हुआ तो इसका मतलब मैंने तुम्हारे साथ किया, मुझे अपना जो है वो ज़मीन छोड़नी पड़ेगी, अपनी सारी चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी, क्योंकि हड़पी तो आखिर में आपने ही है ना। हमारी लड़ाई तो जिनसे है वही हमारे अधिकार हड़प के बैठे, उन्हीं से हमारी लड़ाई है। तो दलितों की लड़ाई तो बहुत ज़्यादा कठिन है, बहुत ही ज़्यादा कठिन है। और मुझे लगता है कि इसके लिए जो है वो एक जो मैं मैं हमेशा सोचती हूँ, हमेशा कहती भी हूँ कि प्रायोरिटी पे जाति के खिलाफ लड़ाई होनी चाहिए, और तभी जो है वो संवेदनशीलता तभी पनपेगी। और आज़ादी के बाद इन 75 सालों में कभी भी जाति के खिलाफ कोई संघर्ष नहीं छेड़ा गया, चाहे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे कोई सामाजिक पार्टी हो, चाहे कोई महिला पार्टी हो, चाहे जो भी हो, किसी ने भी जाति के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ी।
हाँ बिल्कुल अनीता जी, आपने एकदम सही तरीके से समझाया कि कैसे भारत एक जाति प्रधान देश बन गया है और जाति की समस्या के खिलाफ हम कोई बड़ा आंदोलन होते हुए देखा नहीं हम लोगों ने कि पचहत्तर साल में लोगों ने जाति के खत्म करने की तरफ कोई काम किया हो। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर ratan lal से मैं सवाल करूंगा। डॉक्टर साहब, जब अंग्रेज़ हमारे देश पे राज कर रहे थे वो गुलामी का दौर था, लेकिन जब हम इसको दलित बहुजन पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो हमारे लिए कई अवसर भी खुले उस दौरान। कई हम लोगों को पढ़ने लिखने का मौका मिला, हम लोगों को थोड़ा एक तरीके का कहें कि रास्ते खुल गए, क्योंकि पहले तो वो गुरुकुल में जा नहीं सकते थे, पानी नहीं पी सकते थे, तो एक हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी में भी वो तब्दील हुआ। और उनके जाने के बाद जो बदलाव आए, जो संविधान बना, जो कानून लागू हुए, जो इस तरह के नियम बने कि हम एक, एक समानता वाले देश की तरफ जाएंगे। आप अंग्रेजों के जाने को और नए भारत के बनने को, इसको कैसे देखते हैं और फिर आज का भारत आपको कैसी तस्वीर नजर आती है?
देखिए, <clears throat> अंग्रेज़ों के आने से पहले हम कह सकते हैं कि हम लोग अर्ध मानव थे, है ना, फिजिकली इंसान थे, लेकिन सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक रूप से जो है ना कुछ नहीं था, इसलिए अर्ध मानव उसको कहा जा सकता है। लेकिन अंग्रेजों अंग्रेज़ों ने इसकी शुरुआत की कि इनको पूर्ण मानव बनाया जाए और इसके लिए कई सारे रिफॉर्म्स आए, एजुकेशन का अधिकार आया, तमाम सब कुछ हुआ। उसी उसी लाइन ऑफ आर्गूमेंट को डॉक्टर अंबेडकर ने या पेरियार हैं, चाहे जितने बहुजन नायक उस समय के आप जोड़ लेंगे, उस लाइन ऑफ आर्गूमेंट को आगे बढ़ाया। और सब लोगों का अगर कंट्रीब्यूशन देखेंगे तो एक होलिस्टिक पर्सपेक्टिव आपको दिखेगा कि एक वो, वो सांस्कृतिक रूप से भी सवाल उठा रहे थे, चाहे अंबेडकर हों, फुले हों, पेरियार हों, वो एकदम उनके राइटिंग्स में आप जाइए तो कल्चरली लगातार वो अटैक कर रहे हैं, क्योंकि उसी पर जो है पूरा इनका मामला सब बसा हुआ है कि आप व्यापार करेंगे कि नहीं करेंगे, ये हमारा संस्कृति, मेरा धर्म डिसाइड करेगा। बहरहाल मैं थोड़ा सा मूड में हूँ अपने अपने को इंट्रोस्पेक्ट करने की कि हमने क्या खोया, क्या पाया, क्या हमारी जिम्मेदारी थी। और इसलिए बात मैं कहना चाहता हूँ कि क्या सवर्णों ने आरक्षण मांगा था अपने लिए? वो जो सुदामा कोटा आया है, जो जिसको हम जनऊ कोटा कहते हैं, दिलीप मंडल साहब सुदामा कोटा कहते हैं, उन्होंने अपने लिए आरक्षण मांगा था? नहीं मांगा था। लेकिन उसका समाज सजग है, उसका नेता सजग है, इसलिए बगैर मांगे हुए सब कुछ जो है उनको मिल रहा है। अभी मैडम आर्थिक एनालिसिस कर रही थी पूरा। मैं आपको बताऊं कि एक जो दलित मिडिल क्लास जो पूरा उभरा इस आरक्षण के मिलने से, जो आरक्षण नहीं रिप्रेजेंटेशन के सवाल पर, अगर खाली सरकारी लोगों के आर्थिक पूरे इनकम को जोड़ दिया जाए तो दुनिया का 78 बजट बन सकता है, वो अठहत्तरवां बजट बन सकता है। आखिर उस संसाधन का, अनीता जी स्कूल में प्रिंसिपल हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में तीन हज़ार S C S T O B C professor होंगे। What they are contributing as academician, as activist, ये क्वेश्चन मार्क, सवर्ण का बच्चा बच्चा एडहॉक भी पढ़ाता है ना, तो वो भी एकदम सजग रहता है अपने अधिकार के प्रति। हमारा तो वो परमानेंट अब जो प्रोफेसर हो जाता है वो भी कहता है आप डीन बना दो मुझे। तो मैं समीक्षा करने के लिए इतिहास से ही समीक्षा करूंगा। आप तो बिहार भी गए हैं और वहाँ जाएंगे तो ट्रक के पीछे आपको अक्सर लिखा मिलेगा कि लटकला तो गैला बेटा, लटकला तो गैला बेटा। इसका क्या मतलब?
लटक गया तो गया।
हाँ, लटके तो गए। और जीतन राम मांझी जब बीजेपी से समझौता कर रहे थे तो ये मैंने ट्विटर फेसबुक पर डाला था और काफ़ी वायरल हुआ था। तो हम क्या किए हैं अभी पचहत्तर साल में हम लटके हुए हैं। बाबा साहब ने बात कही थी ना, हमें हमें देने वाला हुक्मरान बनना है, ये स्लोगन्स में तो बहुत चलता है, लेकिन हुक्मरान बनेंगे कैसे और बन के करेंगे क्या, इसमें कोई क्लैरिटी नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं? मैं कल्चर पे आना चाहता हूँ, बात करना चाहता हूँ कि हमारे अब कोई ऐसे भी बोल सकता है laxman yadav तो बहुत अटैक करता है ब्राह्मणवाद पे और तमाम सब कुछ पे। अब हमारे बहुजन लोग ये भी कह सकते हैं कि तो आपका नाम ही मनुवादी है, लक्ष्मण है। और ये तुलसी राम जी का मैं आपको बता रहा हूँ एक्चुअल प्रमाण। किसी सेमिनार में वो बोल रहे थे तो किसी ने कहा कि आपका नाम ही मनुवादी है, तुलसी है, राम है उसमें लगा हुआ। तो उन्होंने बड़ी बड़ी तरीके से इसका काउंटर किया। बोला गलती हो गया, मेरे माता पिता ने जो मेरा नाम रखने से पहले आपको फ़ोन नहीं किया था। मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। एक बड़ा जमात है पढ़े लिखे लोगों का, हर चीज़ वो कह देगा कि ये ब्राह्मणवादी है, हर चीज़ वो कह देगा ब्राह्मणवादी है। तो सब कुछ अगर ब्राह्मणवादी है तो हमारे पास है क्या? और मैं एक किताब कोट करना चाहता हूँ, हमारे लोगों को सुनना चाहिए। आजकल सावन का महीना है, कावड़ चल रहा है, शिव जी और शिव जी का शिवलिंग बहुत चर्चा में है, और भारतीय चिंतन परंपरा का एक लाइन कोट कर रहा हूँ। ये सारी संस्कृतियाँ जितना आप देख रहे हैं, जिसको आप ब्राह्मण, सब हमारी हैं। कब्जा किया हुआ है भाई, उसको मुक्त कराओ, घर वापसी कराओ। अब जितेंद्र मीना यहाँ बैठा हुआ है, पता नहीं इनके कुल देवता नहीं है, आदिवासियों के कुल देवता नहीं है। वहाँ जाके पंडित जी अगर चार टीका लगा देंगे, काली कहाँ से आर्यन डेटी है मुझे बताइए। परमेश्वरी, डोमरी, घासमारी, देव, दे, देवियों के नाम है।
ये कहाँ से ब्राह्मणवादी डिटी है ये बताइए। लेकिन आप बोल लेंगे तो लोग कह देंगे ब्राह्मण है, सब कुछ ब्राह्मण का ही तो तुम्हारा तो कुछ है ही नहीं भाई, हमारा तो कुछ है ही नहीं। इसलिए मैंने पहले एक शब्द इस्तेमाल किया था, वैचारिक मुठभेड़, है ना, एकदम आइडियोलॉजिकल इनकाउंटर करना पड़ेगा। तो इसलिए आर्थिक मुद्दे भी चलते रहेंगे, लेकिन जिसकी संस्कृति और समाज जिंदा होता है ना, उसका अर्थव्यवस्था भी जीवित रहता है। मेरी बात समझ रहे हैं? क्यों तमिलनाडु में आरएसएस बीजेपी घुस नहीं पा रही है, क्यों केरला में नहीं घुस पा रही है? उसका, उसकी असली वजह है शिक्षा और कल्चरल जो अवेकनिंग। वो समझ रहे हैं, देख रहे हैं लेनिन कितना दहाड़ के बोल रहा है, सॉरी स्टालिन, स्टालिन दहाड़ के बोल रहा है, और हमारे नेता अभी जाप कर रहे हैं। तो इसलिए खास तौर से मैं अपने समाज को जागृत करने के लिए बात कर रहा हूँ। हो सकता है मेरे, मेरे लोग हमसे नाराज़ हों, समझें कि लगातार मैं अटैक क्यों कर रहा हूँ। अरे मेरे शत्रु क्या करेंगे वो तो मुझे पता है ना, हमें क्या करना है इस पे तो चर्चा हो। क्या हमने ईमानदारी से अपना काम पूरा किया? बाबा साहब जो मिशन छोड़ के गए थे उसको आगे बढ़ाएं। उन्होंने कहा था आगरा के भाषण में कि हमने एक मोटी तोंद वाला एक मिडिल क्लास पैदा कर लिया है। उस बात की समीक्षा होनी चाहिए। ये खाली मोटी हुआ है तोंद, एक फ्लैट से दो फ्लैट लिए हैं कि उस मिशन को हम लोग आगे लेके जा रहे हैं। कोट इसलिए कर रहा हूँ, शिवजी चर्चा में, इसलिए शिवजी की चर्चा करना बहुत ज़रूरी है कि शिवजी किसके हैं, पहले ओनरशिप तय हो जाए। शिवलिंग की पूजा हो रही है, उस पर मेरे ऊपर मुकदमा भी हुआ था, हम अभी उस इशू पे नहीं जा रहे हैं। हाँ देखिए, ये एक कोट मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, भारतीय चिंतन परंपरा, ये किताब है के दामोदरन की, और उसका कोट मैं पढ़ रहा हूँ। और मेरे भाइयों ये सुनना, भाइयों बहनों जितने सुन रहे हैं सुनना, कि लिख रहे हैं कि लिंग पूजा संभवतः आदि काल में उर्वरता की पूजा का अवशेष है, फर्टिलिटी कल्ट का अवशेष है, जो नवपाषाण युग में प्रचलित हुई थी जब कृषि की शुरुआत हुई थी। बर्नौल ने लिखा है कि नवपाषाण युग के समाज का मुख्य ध्येय फसल को बढ़ाना था। तदनु, तदनुसार पौधों की वृद्धि एवं उसके प्रजनन के स्त्री पक्ष पक्ष के जो भी गणचिन्हवादी कर्मकांड थे, उन पर अधिक जोर दिया गया और उनका और अधिक विकास किया गया। इसमें सर्वाधिक उल्लेखनीय थे उर्वरता के अनुष्ठान, है ना, जो रिचुअल करते हैं, फर्टिलिटी कल्ट का रिचुअल। इन अनुष्ठानों में फसलों को प्रोत्साहन देने के लिए स्त्री पुरुषों के संभोग का उपयोग किया जाता था, है ना, सेक्सुअल यूनियन इसको बोलते हैं हम लोग। आदिम मनुष्य मनुष्य यह विश्वास करते थे कि फसलों को पैदा करने वाली भूमि, द लैंड, तथा बच्चों को पैदा करने वाली स्त्री में अवश्य कोई अदृश्य संबंध है।
और ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित करती हैं। आदिकालीन आर्य लोग आर्यतर मतलब नॉन आर्यन लोगों में प्रचलित लिंग पूजा का प्रायः बड़ी घृणा से उल्लेख उल्लेख करते थे। आर्य बहुत घृणा करते थे लिंग पूजा, और आजकल वो कॉपीराइट किया हुआ है। हम्म, वही उन्हीं की भावना आहत हो रही है। हाँ, आगे सुनिए। वे जिनका देवता लिंग है हमारे घर में घुसने न पाए, यह उनकी प्रार्थना थी ऋग्वेद में। परंतु इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इस प्रकार की आराधना सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को उत्पादन बढ़ाने में सहायता करती थी। आर्य लोग इंद्र, वरुण, अग्नि आदि देवताओं को लेकर उस समय आए थे जब मोहनजोदारो और हड़प्पा के लोग सर्वात्मवाद, देवियों और लिंग की पूजा से अपनी सभ्यता को सुदृढ़ बना रहे थे, पूरा उसको ताकतवर बना रहे थे उस सभ्यता को। किंतु आर्य लोगों ने कुछ शताब्दियों के बाद भारत के इन मूल निवासियों के धार्मिक विश्वासों और आचार विचारों को स्वयं अपना लिया, अपना नहीं लिया, कब्जा कर लिया। डॉक्टर अंबेडकर हम नागवंशीय हैं लिखते हैं ना, नाग पूजक है लिखते हैं ना, शिव के साथ नाग है, शिव किसका है पहले तो ये तय हो। बराबर मैं कह रहा हूं कि आदिवासियों, बहुजनों, दलितों, तुम अपने संस्कृति, अपने अपने देवताओं की, देखिए नास्तिक लोग बहुत कम होते हैं दुनिया में, ज़्यादातर आस्तिक लोग होते हैं, मानने वाले लोग होते हैं। तो अपने देवताओं की घर वापसी करो। अब बाबा के पास जल चढ़ाने मत जाओ कि तुम्हारे आरक्षण जो है वहीं पे मंदिर में जो है चला गया है, अडानी के घर में चला गया है तुम्हारे अधिकार। कि बाबा को अपने घर बुला लो, बाबा तो हमारे हैं। Shiv phallic worship is connected with fertility cult. Jitendra भी हिस्ट्री का प्रोफेसर है, तो उनको अपने घर बुला लो, वहाँ जाकर पाखंडियों कर्मकांडियों को पैसा मत दो, दक्षिणा मत दो, न अपने घर बुलाओ कि तुम्हारे ही दक्षिणा से सब कुछ लेता है हम्म और तुम्ही को पीटता है, उसका डंडा बना के तुमको पीट रहा है। तो इस सवाल को समझना पड़ेगा। आखिर में एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, जो सेवेंटी एट्थ बजट की मैंने बात की, स्पेशल कंपोनेंट प्लान की आप बात कर रही थी, जब इंदिरा गांधी, नाम लेके बोलना चाहिए, कांग्रेस वाले लोग भी डर के मारे बोलते नहीं, पता नहीं डरते हैं बीजेपी आरएसएस वालों से। इंदिरा गांधी ने प्रीवी पर्स कैंसिल ख़त्म किया, उस समय उसका विरोध कौन कर रहा था? आरएसएस कर रहा था।
Land ceiling act Indira Gandhi ने इंट्रोड्यूस किया। I am not a spokesperson of Congress, but ये याद दिलवाना चाह रहा हूं पॉलिटिकल क्लास को कि अपने पॉलिटिकल लिगेसी को भी रिस्टोर करो, क्लेम करो। मोदी आखिर जो बेच रहा है, बनाया आरएसएस ने था कि जवाहरलाल नेहरू अंबेडकर के विजन से बना था, ये तय होना होगा ना। फिर आप देखिए स्पेशल कंपोनेंट पहले शेड्यूल ट्राइब के लिए आया था, जितेंद्र नोट करना, 74 में, 77 में जो है ना शेड्यूल कास्ट के लिए आया था। और उसके दो, मैं चार पाँच साल पहले का डेटा दे रहा हूँ, आपके पास ज़्यादा बेहतर डेटा होगा, दो लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए वापस चले गए। और वापस करने वाले राज्यों में बिहार भी है, उत्तर प्रदेश भी है। जब आरजेडी समाजवाद इधर बहन जी का शासनकाल था तब भी पूरे पैसे खर्च नहीं हुए, वापस चले गए, उसको स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में इन्वेस्ट नहीं किया। तो मैंने पहले जो बात कही थी कि बाबा साहब ने कहा था कि हमें देने वाला बनना है, तो हम लोग तो हुक्मरान बनाए नहीं। हुक्मरान का मतलब एमएलए एमपी मिनिस्टर नहीं होता है, हुक्मरान का मतलब लीडर होता है, डीलर नहीं। हमने इसमें कोई चर्चा ही नहीं, कहाँ बताइए, खाली पॉलिटिकल रेटरिक्स के अलावा हमको अगर फॉरेन पॉलिसी में बात करना है, प्राइवेटाइजेशन में बात करना है, do we have number of intellectuals? हमको डिफेंस स्ट्रेटजी में बात करना है, हमने प्रोड्यूस किया। इकोनॉमिक्स पे बात करना है तो एक दो इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी पे बात करना है, एक आध दो लोग कहीं दिखेगा, वो लोग भी बिजी हुआ कहीं वीसी बनने में, कहीं डीन बनने में। किसी ने एक वैचारिक आइडियोलॉजिकल एक, एक मुठभेड़ किया, वो स्टैंड दिया। हिस्टोरियन कहाँ है? रोमिला थापर आपके घर में नहीं है, हमारे घर में नहीं है, अमर्त्य सेन हमारे घर में नहीं है। तो मैं समीक्षा इसलिए कर रहा हूँ कि जो अंग्रेज और बाबा साहब जो संघर्ष जो हमको दे के गए पूरा, है ना, उसको हम लोग इतने हजारों हजार IAS, IPS, MLA, MP, minister, जजेस, प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजीनियर सब लोग मिलके बचा नहीं पाए। हम लोग के सामने सब कुछ भागा जा रहा है, कुछ मंदिर में जा रहा है, कुछ अडानी या पूंजीपति को घर में जा रहा है, कुछ नहीं बचा पाए। द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति हो गई, इसके पहले कब ये थे अपने कोविंद साहब, हम्म? हमारे ओबीसी प्रधानमंत्री हैं, बचा क्या? तो इसको जनऊ लीलाम टर्म देते हैं कि किताब तुम्हारा पन्ना हमारा, कि तुम राजा बनो लेकिन अथॉरिटी हमारे पास रहेगी, जब तक राज तिलक नहीं करूंगा तुम राजा बन ही नहीं सकते हो। तो दलित बैकवर्ड नेता फेता जितना बनाना है बना लो, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बना लो, कोई फर्क पड़ता ही नहीं। द्रौपदी मुर्मू का प्योरिफिकेशन सेरेमनी हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ, शुद्धिकरण की तस्वीरें देखी हमने।
तो ये पूरा इसको समझने के we need a large number of intellectuals.
क्या बड़ौदा महाराज भी हुए ना उसी ज़माने में? साहू जी महाराज उसी ज़माने में हुए ना? इस सवाल आज पूछा जाएगा कि साहू जी महाराज जिन्होंने डाइवर्सिटी इंट्रोड्यूस किया, जिन्होंने रिजर्वेशन इंट्रोड्यूस किया, क्या हमारे दलित बैकवर्ड जहाँ पे है उसी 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 अनुपात में रिजर्व, उसी रेशियो में रिजर्वेशन है? आप क्या कर रहे थे उस समय? सवाल अपने नेताओं से और अपने समाज से पहले पूछना है। पचासी परसेंट का नारा है सिर्फ, मेरी बात समझ रहे हैं? कोई मंत्री का बेटा, कोई सेक्रेटरी का बेटा बोल बम नहीं जा रहा है, कांवर लेके नहीं जा रहा है। दो दिन हमारे देखो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है, इसको समझाना पड़ेगा लोगों को। तीन दिन जाता है उत्तर प्रदेश में, अधिकारी उसका पांव दबाता है, तीन दिन का राजा है भाई। तो ये होलिस्टिक पूरा जब तक उसे कल्चर को नहीं, क-, इनकी रीढ़ कहाँ है, इनकी इन, इनकी जान कहाँ है, राक्षस की जान कहाँ है? तोते में है। चूँकि पेरियार ने कल्चरल रेवोल्यूशन किया तो पॉलिटिकली भी शार्प है, अभी वहाँ चल रहा है। यहाँ हमारे कल्चर पे कोई बात ही नहीं, हमारे नेता भी जाके वो जो है जय जय कर रहे हैं। तो ये चुनौती हमारे सामने आने वाली है। एक लंबे समय तक लगातार जो है आपको ये काउंटर आर्गुमेंट, काउंटर नैरेटिव बगैर डरे हुए, बगैर सहमे हुए आपको लगातार खड़े करना पड़ेगा। और जो अधिकार अंग्रेज, अंबेडकर, फूले, पेरियार परंपरा से आ रही है, उसको रिस्टोर करने के लिए अभी चुनौती ज़्यादा गंभीर है। इसको रिस्टोर करिए, कोई अधिकार उद्गार किसी को नहीं देता है, और लड़ के चढ़ के लेना पड़ेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो लटकना तो गए बेटा, हम लोग लटके हुए हैं, सरकार से मांग रहे हैं, तो गए बेटा, साला खत्म, पूरा मामला ही खत्म हो गया। हम्म, ये है मामला।
लटकई ले, लटके तो गई ले, ऐसा बोल रहे हैं, लटके तो गई ले, यानी लटक गए तो गए, और लटकना नहीं है हमें, जो है ना ऊपर चढ़ना है, गाड़ी के अंदर बैठना है, लटक के पीछे अपने नुकसान नहीं पहुंचाना, यही संदेश था, लटकना नहीं है।
अभी बताते हैं, अभी एक और हम लोग लटकम्पू बने हुए, लटके हुए हैं। मालिक दे दो, मालिक दे दो, मालिक दे दो, रे किससे मांगना, चढ़ चीन,
हाँ, अधिकार छीनने होंगे।
मतलब तुम जाओ, जिसने जिसने देश को बेचा है सबको गिरफ्तार करो, सारा प्रॉपर्टी नेशनलाइज करो। ये इस रिदम में नहीं लड़ेंगे तो पेट पालक मध्यम क्लास लेके कुछ नहीं, सबका घर और अभी गिरफ्तार कर लेगा, ये कब्जा कर लेगा। अभी बुलडोजर चल रहा है मुसलमान पे ना।
उस सवाल पे आऊंगा मैं आपके पास आगे, चुनौतियों में मुझे लगता है इस पर बात होगी। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। आज़ादी के जश्न के दौरान यही ज़रूरी होता है कि जिस राष्ट्र की, जिस देश की कल्पना हम करते हैं, उस राष्ट्र के, उस देश की संकल्पना में हम सबकी भागीदारी हो, उसकी चुनौतियों पर, उसके सवालों पर हम मंथन करें और जवाब तलाशने की कोशिश करें। आगे बढ़ते हैं, प्रोफेसर सीमा माथुर हैं यहाँ पर।
जैसा मैं अनीता जी से जिक्र कर रहा था, जाति के इर्द गिर्द का सवाल है। आ, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर और हमारे पुरखे एनिहिलेशन ऑफ कास्ट की बात करते हैं कि हमको जाति को ख़त्म करना है, जाति का खात्मा हम चाहते हैं। और जब भारत आज़ाद हुआ तो ये सपना था कि भारत एक ऐसा मुल्क होगा जहां पर जाति आधारित भेदभाव नहीं होगा, जाति खत्म हो जाएगी। लेकिन पिछले 75 साल में हम देखते हैं कि जाति की भावना जो है वो ज़्यादा मजबूत हुई है, जातिवाद ज़्यादा बड़ा है और जाति की समस्या को ख़त्म करने के लिए कोई बड़ा जन आंदोलन इस देश में नहीं हुआ। इसको आप कैसे देखती हैं? पीछे 75 साल पे जब नज़र डालेंगी तो जाति की समस्या को कैसे देखती हैं?
जी, अ, बाबा साहब ने जाति तोड़क मंडल के लिए जब उनको अध्यक्ष के तौर पर वहाँ बुलाया गया तो वो जो भाषण तैयार किया था उसी को नहीं देने दिया, मतलब उसको कैंसिल कर दिया गया था, क्योंकि अगर बाबा साहब बोलते तो जो आयोजक थे वो नाराज़ हो जाते और वही बुक जो है वो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट के रूप में जो आई, जाति का उन्मूलन। तो बाबा साहब ने बहुत कोशिशें की कि इस आ, समाज में जो जाति में जो समाज बटा हुआ है वो ख़त्म हो, लेकिन आ, लास्ट में बाबा साहब खुद जो है वो बौद्ध धर्म को स्वीकार करते हैं परेशान होकर के, और वो आ, ये कहते हैं कि पैदा होना आ, मेरे वश में नहीं था, लेकिन मैं इस हिंदू धर्म में मरूंगा नहीं। तो एक तो ये यहाँ से ये मैसेज जो है वो जाता है बाबा साहब के धर्म धर्म नहीं, बेसिकली जो धर्म परिवर्तन जो किया था बौद्ध की आइडियोलॉजी पर, कि जो ये देश जो है वो शुरू से ही बौद्ध का देश है, बुद्ध का देश है, जो मानवता का कहीं ना कहीं संदेश देते हैं, वहाँ पे विभाजन नहीं है। लेकिन ये जो व्यवस्था है, जो भारतीय सामाजिक व्यवस्था है, जैसा कि अनीता जी भी के, किया बात की उन्होंने, तो जो वर्ण में जो विभाजित जो ये व्यवस्था है कि वो तो बड़े आराम से कहते हैं, जो ब्राह्मणवादी हैं उनको नज़र नहीं आता कि इस देश में जाति है, सामंतवादी हैं उनको नज़र नहीं आता कि ये गरीब और अमीर हैं। तो सवाल ये है कि जब वो जब अपनी नज़र से हमें देखते हैं, जब हम बात करते हैं, आज की ही चर्चा को ले लीजिए, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल तुरंत उठ गए होंगे कि ये लोग पता नहीं कहाँ से बातें कर रहे हैं जाति की, आज तो सब कुछ एकदम सुहावना लग रहा है, कहीं पर जाति है ही नहीं। तो अगर रिसेंटली अगर हम देखें तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे कि कहीं पर घोड़ी पर नहीं चढ़ने दिया, तो कहीं पर जो है वो बर्तन छूने से जो है वो गर्भवती महिला को इतना मारा कि वो उसका बच्चा पेट में ही मर गया। इसके अलावा जो है आ, मैंने जब एन सी डी एच आर में थी तब भी कुछ स्टडीज़ की थी और मेरा खुद पी एच डी इसी पर ही है रिसर्च। तो अट्रोसिटीज़ अगेंस्ट दलित और ख़ास करके दलित वुमेन पे।
तो वहाँ पर सुमित जी ऐसे ऐसे केस देखे जो ओपन डिफिकेशन के जो एग्जाम्पल अनीता जी ने दिए कि सबसे बड़ा रीज़न है क्योंकि हमारे पास जो है देवालय तो लोगों ने दे दिए लेकिन शौचालय नहीं दिए, तो खुले में जब महिलाएं जाती हैं तो उनके साथ जो है वो एट्रोसिटीज़ की घटनाएं बढ़ जाती हैं। लेकिन ये देखना पड़ेगा कि क्या सिर्फ यही एक रीज़न है या इसके अलावा और भी कई सारे रीज़न हैं। तो कई सारे रीज़न हैं क्योंकि जो हमारे समाज के लोग हैं उनके पास कोई अपने रिसोर्सेज नहीं है, कोई संसाधन नहीं है, वो पूरी तरीके से ब्राह्मणवादी जो लोग हैं उन पर कहीं ना कहीं आश्रित है। चाहे वो खेतों में काम करना हो, वो किसान है नाम के लिए, लेकिन खेत किसके हैं? उनके हैं। स्कूल में एजुकेशन लेने जा रहे हैं लेकिन व्यवस्था पर जो कंट्रोल है वो किसका है? उनका ही है। तो जाहिर सी बात है कि वो अपने हिसाब से जो है वो नीतियाँ बनाते हैं, संचालन करते हैं और ऐसी व्यवस्था को और ज़्यादा मजबूत करते हैं। आप मैट्रिमोनियल पेज उठा करके देख लीजिए कि जो जो ये लोग कहते हैं ना कि जाति व्यवस्था अब ख़त्म हो गई है, तो वो पेज बिल्कुल मुझे लगता है कि गायब हो जाना चाहिए।
हम्म। तो वो विज्ञापन कौन दे रहा है?
वो कौन दे रहा है और इतना मोटा कैसे हो गया? इसका मतलब कहीं ना कहीं लोगों के मन में जो है वो जातिवाद तो है ही। आप देख लीजिए उसमें ब्राह्मण लड़का, ठाकुर लड़का, क्षत्रिय बहू, इस तरह से पूरा डिटेल्ड जो है वो उसमें विज्ञापन आ रहा है।
हम्म।
एक तो ये, दूसरा जो first person of India president Murmu ji बनी, इंडिया टुडे के जो चीफ एडिटर हैं उन्होंने एक बाकायदा पोस्ट लिखी जो काफ़ी मीडिया पे सर्कुलेट हुई, some post should be reserved for some person.
हम्म। जी।
तो इसका मतलब क्या है कि मतलब आपको कितनी अंदर से घृणा हो रही है उस पर्सन से जो संविधान ये आज़ादी दे रहा है कि without any discrimination basis on caste, class, gender and birth place कोई भी जो है वो आ सकता है, संसाधनों पर, सत्ता पर आ सकता है, इस किसी तरह का कोई भेद नहीं होना चाहिए।
हम्म। जी।
लेकिन मानसिकता, कास्ट तो वो ब्लड में जो प्योरिफिकेशन वाला जो मामला है ना, वो जो मस्तिष्क में जो घुसा हुआ है तो वो तो निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है, वो तो और ज़्यादा।
हम्म, रगों में दौड़ रही है जाति।
अभी आप ये देख लीजिए कि जो कथावाचक है सो कॉल्ड, वो इतना ओपनली जो है शूद्रों को एकदम अछूत बताते हैं, उनको घर में नहीं घुसना चाहिए, और जो ब्राह्मण है वो एकदम उसको कुछ भी नहीं आता है तब भी वो पूजनीय है।
पूजनीय।
और एक और मैं आ, ऐसा ही वीडियो जो है वो देख रही थी जिसमें न्यूज़ आ, को आ, क्या करते, चीड़फाड़ जो करते हैं इस तरह का मैं एक देख रही थी, तो उसमें जो ये कथावाचक है वो लोगों के मन में किस तरह से डर पैदा करते हैं।
हम्म।
तो जो धर्म है ना, कहीं ना कहीं जाति व्यवस्था को और मजबूत कर रहा है।
हम्म।
और आज के समय में धर्म को बहुत ओपनली सोसाइटी में लोगों के बीच में लाया जा रहा है। जो षड्यंत्र की बात हो रही थी ना, कॉन्स्पिरेंसी, उसके तहत जो है वो लाया जा रहा है कि आपको किस तरह से इन लोगों को एकदम नेस्तनाबूद करना है, वो कहीं सिस्टम में आने ही नहीं चाहिए। और तभी जो कुछ और मैंने एग्जाम्पल बताए थे कि पायल तड़वी का एग्जाम्पल था, या आईआईटीज़ के बहुत सारे इश्यूज़ थे, या फिर स्कूल्स में जो है मिड डे मील को लेकर देख लीजिए, बीना जी ने बताया कि फेलोशिप्स जो है वो आ, कम कर दी गई हैं और बिल्कुल अब ख़त्म की जा रही हैं कि हायर लेवल पे जो है वो दी ही नहीं जाएंगी फेलोशिप, अब धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं ये एक साजिश के तहत इस जाति व्यवस्था को और ज़्यादा मजबूती के साथ जो है वो लाया जा रहा है, और लेकिन वो कहीं ना कहीं फेल हो रहे हैं। तो इस ये रेजिस्टेंस कैसे दिख रहा है कि बाबा साहब की मूर्तियों को रात के अंधेरे में तोड़ रहे हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हमारे लिए आइकन है, एक सिंबल है, वो हमें ताकत देते हैं और ये जज्बा पैदा कर रहे हैं कि आपको जो अधिकार मिले हैं संविधान के तहत, जो बराबरी का हक मिला है, वो आपको लेना है। क्योंकि शिक्षा वो हथियार है, वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। तो इसीलिए शिक्षित होना और संगठित होना और फिर संघर्ष करना, ये तो बाबा साहब का नारा था। तो ये चीज़ को बिल्कुल होना ही नहीं देना है। तो आप देखिए कि जहाँ भी लोग इकट्ठे होते हैं दो चार, वो तुरंत जो है वो रोक लगा देते हैं। अभी हरियाणा और दिल्ली के बॉर्डर पे क्या हुआ, जो गुजरात से जो लोग आए, क्या एक बस आज़ादी के जश्न में वो भी भागीदार बनना चाहते थे, पार्लियामेंट को कुछ अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहते थे।
मैं था वहाँ रिपोर्टिंग में, वो एक 1100 किलो का सिक्का लाए हैं जिस पे लिखा है कि अनटचेबिलिटी को खत्म करो, और वो 21 लाख रुपए इकट्ठा करके लाए हैं कॉइन। वो कह रहे हैं नई संसद भवन बना रहे हैं, हम हमारा कंट्रीब्यूशन है। तो ये भावना थी, वो कोई विरोध करने भी नहीं आ रहे थे।
हाँ, और विरोध करने नहीं आ रहे थे, सिंपल वो सिर्फ बहुत शांति से जो है वो आ रहे थे। तो आप ये देखिए कि चाहे वो संगठन के तहत लोग जमा हो या फिर कोई अपनी विचार किसी सोशल मीडिया पे जो डॉक्टर ratan lal जी के साथ हुआ, उन्होंने क्या किया, अपना विचार दिया था। एक इस आज़ाद देश में कोई भी अपना विचार रख सकता है, आप उसको कंट्रोल कर रहे हैं, आप उसको देशद्रोही साबित कर रहे हैं। लेकिन बाकी जो लोग हैं, चाहे वो धर्म फैलाएं, चाहे वो महिलाओं के साथ जो है वो अत्याचार करें, उस पर आप कुछ भी नहीं करेंगे, वो लोग जो है वो चुपचाप बैठे रहेंगे। तो कहीं ना कहीं जाति जो व्यवस्था है इन 75 सालों में मैं इस रूप में देखती हूँ कि और ज़्यादा मजबूत हुई है, क्योंकि अगर ये मजबूत नहीं हुई होती तो जहाँ ये लोग 370 को ख़त्म करते हैं तो ये आर्टिकल 17 को क्यों नहीं ख़त्म कर रहे कि अगर अनटचेबिलिटी ख़त्म हो गई है तो क्यों नहीं उस पर बात करते बिल्कुल भी। और दूसरी बात, S C S T atrocities जो एक्ट है जो 1989 में आया, फिर उसके बाद जो है 11 में वो फिर से जो है उसमें कुछ नई मतलब बदलाव किए।
बदलाव
तो आप ये देखिए सुमित जी कि उसमें घटने की बजाय टाइप्स ऑफ एट्रोसिटीज़ ऐड हुई
बढ़ गई। हम्म।
कि लोगों को जो है अपमानित करने के लिए चप्पलों की माला पहना रहे हैं।
हम्म।
तो आप देखिए कि आज़ादी के 75वें जश्न पर हम अपने मुद्दे उठा रहे हैं, क्योंकि हमारे मुद्दों को कोई और नहीं उठाने आएगा, कोई और इन पर बात नहीं करेगा।
हम्म।
तो वो कहते हैं कि हम जातिवादी हैं, तो सही है हम जातिवादी हैं, फिर आप क्या हो जो आपने पूरी व्यवस्था को एकदम तय कर रखा है कि कौन कहाँ पर आएगा, किसको कहाँ पर रखना है, कौन क्या तय करेगा। तो ये मजबूत जो व्यवस्था हुई है और उस पर लगातार, ऐसा नहीं है कि हमने उसके लिए काम नहीं किया है, बहुत सारे संगठन हैं जो लगातार लिख रहे हैं, आंदोलन किए हैं।
हम्म, हम्म।
क्योंकि 1960 के बाद आप देखिए जो दलित पैंथर जो मूवमेंट जो चला, उसके बाद जो विभिन्न जो संगठन बने, आज भी जो है वो लगातार जो है वो काम कर रहे हैं उस पर। तो मुझे लगता है कि हमारे लोग उस मुद्दों पर बात कर रहे हैं, जाति विभेद पर बात कर रहे हैं, और इसीलिए जो विरोध है, जो रेजिस्टेंस है, वो लगातार बढ़ रहा है। और शायद इसीलिए परिणाम ये है कि हमारे ऊपर, हमारे लोगों के ऊपर लगातार अट्रोसिटीज़ की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं।
बढ़ती जा रही
तो ये इस बात का अपने आप में प्रमाण है कि जाति व्यवस्था और ज़्यादा मजबूती से मजबूत हुई है, तेज़ गति से ख़त्म होने की बजाय, और जिस पर लगातार हमें काम करने की ज़रूरत है, लिखने पढ़ने की ज़रूरत है और बोलने की ज़रूरत है सबसे ज़्यादा।
बोलने।
और जो ये शिक्षा के जो संस्थान है ना, उनमें बोलने की ज़रूरत है, क्योंकि उनमें हम लोग तो बोलते हैं, लेकिन बाकी लोग जो हमारे जैसे बाकी लोग हैं वो हमें कहते हैं अरे बहुत बोलती है, थोड़ा चुप रहा कर।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो इस पर भी जो है वो सवाल खड़ने, खड़े करने की ज़रूरत है। जैसा कि ratan lal जी भी कह रहे थे कि हमको ये देखना पड़ेगा कि हम क्या हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं या दूसरे हिस्से की लड़ाई भी लड़ रहे हैं।
हम्म। क्या कर
तो जो दूसरे के दूसरे जो हिस्से की लड़ाई जो हम लड़ रहे हैं उनको जागृत करना पड़ेगा, और इसके लिए हमको बोलना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा और लगातार जो है वो सामने सड़कों पर उतरना पड़ेगा, जिसके लिए हम लगातार तैयार हैं।
हम्म। उतरना। और बिल्कुल बिल्कुल अ, सीमा जी, आपने एकदम सही तरीके से समझाया कि कैसे पिछले दिनों जाति की जो समस्या है वो और ज़्यादा बढ़ी है, लेकिन उसको दूर करने का ज़िम्मा भी हमारे ऊपर है जो हम लड़ेंगे और इस जाति की समस्या को ख़त्म करने की ओर बढ़ेंगे। हमें, अ, हमारे साथ अजरा परवीन भी हैं जो कि हमारी टीम का हिस्सा हैं, द न्यूज़ बीक में मल्टीमीडिया प्रोड्यूसर हैं और पसमांदा बैकग्राउंड से आती हैं। और अजरा, अ, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जिस तरह से हम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं, आज़ादी के मायने ढूंढ रहे हैं, आपकी नज़र में आज़ादी के क्या मायने हैं और उस आज़ादी से पसमांदा समाज के जो सवाल हैं उसको आप कैसे जोड़ते हैं?
बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के बीच में मुझे जोड़ने के लिए। आ, सबसे पहले आज़ादी का मतलब अगर मुस्लिम के लिए देखा जाता है तो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान, कि मतलब पाकिस्तान है आपके लिए, बट मैं वो पाकिस्तान नहीं चाहती हूँ, मैं ये हिंदुस्तान चाहती हूँ, जैसे आपके लिए, आपके लिए, सबके लिए। आज़ादी का मतलब मेरे लिए वही है कि जैसे तिरंगा मतलब सबके लिए, वैसे मेरे लिए भी है। अभी पिछले कुछ सालों में हमने देखा है कि आज़ा मतलब कुछ सालों का जो सिस्टम हमारे सामने आया है, आ, मतलब पहले इतना नहीं मुझे आइडिया था कि आ, हिंदू मुस्लिम के लिए, मतलब मुस्लिम के लिए अलग है कुछ और हिंदू के लिए ये देश है। आ, कुछ टाइम में ये सुनने को आता है कि तुम जिहादी हो या कुछ भी होता है तो वो जिहाद से जोड़ देते हैं, जैसे लव जिहाद जोड़ उसको, मतलब बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ है लेकिन उसको लव से जिहाद को जोड़ देते हैं। उसी तरह से कोविड टाइम पे भी मतलब देखने को मिला हम सबको कि कोविड जिहाद इस तरह से करके जोड़ दिया कि कुछ भी ऐसा हो रहा है तो अगर मुस्लिम के आसपास एरिए में या कुछ ऐसा हुआ है तो उसको ये कह देना है कि मुसलमानों के मतलब वो नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे हिंदू या सेफ़ रहें या किसी भी तरह से ये यहाँ से चले जाएं या इनके लिए वो सिस्टम नहीं है जो बाकी अपर कास्ट जो हिंदू लोग हैं उनके लिए है। तो मैं चाहती हूँ कि आज़ादी का मतलब जैसे आप लोग रह रहे हो इस देश में वैसे ही हमारे लिए भी हो।
तो चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। Dr Laxman Yadav हमारे साथ में हैं। डॉक्टर साहब, आ, मुझे ये याद आता है बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का वो भाषण जब हिंदू कोड बिल पर उन्होंने इस्तीफा दिया था और उसमें वो जिक्र करते हैं कि ओबीसी के कल्याण के लिए ओबीसी कमीशन बनाना था, कई काम गिनाते हैं जो नहीं हुए, उस वो भी एक कारण गिनाते हैं कि मुझे मैंने इस्तीफा दिया। पिछले 75 साल में हम अगर ओबीसी की बात करें तो ले दे के एक मंडल कमीशन की रिपोर्ट बनी, बहुत समय तक उसको नज़रअंदाज किया गया, फिर एक सिफारिश लागू होती है, फिर दूसरी सिफारिश लागू होती है। 75 साल में ओबीसी के लिए भारतीय राज्य ने क्या काम किया? क्या उनके कल्याण के लिए बहुत ज़्यादा संजीदा लगा आपको कि भारत का जो राजपाट है, राजनीति है, वो बहुत अच्छे से ओबीसी को समावेशी बना रही है?
बहुत अच्छे से बना रही है बिल्कुल, क्योंकि इस समय तो इस देश का प्रधानमंत्री ओबीसी है और लोगों को ओबीसी की ताकत तब समझ में आई कि मुख्यमंत्री खुद बने और सेल्फ मेड ओबीसी, तो ये तो बहुत ताकतवर है। मतलब पहली बार ऐसा हुआ आज़ाद भारत में आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने के दौरान कि 27 कैबिनेट मिनिस्टर ओबीसी, और बहुत ओबीसी के लिए बहुत बम बम है एकदम। ये एक पक्ष है। जैसे आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने का एक पक्ष ये है ना कि टीवी, कैमरा, मोबाइल, इन सब के नज़र से जब आप भारत के जश्न को देखेंगे 75 साल के, तो लगेगा कि ये तो वाकई सोने की चिड़िया है।
बहुत खूबसूरत है, इस देश के हर एक जनता बहुत खुश है और राष्ट्रभक्ति से तो इतनी ओतप्रोत है कि खाने को राशन का पैसा नहीं है लेकिन तिरंगा खरीद करके वो काम कर रही है। ये वो दिखा रहे हैं। वैसे ही जो नहीं दिख रहा है, जैसे आपके प्लेटफॉर्म पर ये जो बातचीत हो रही है, तो ओबीसी के सवाल को या जितने भी पहलू हैं इस बातचीत के, ये सारे पक्ष तो वही हैं जो अमूमन नहीं दिखते रहे हैं, वो अब दिख रहे हैं। अब मुझे लगता है आज़ादी इतनी तो खैर मिली ही है और हम वहाँ से यहाँ तक पहुँचे हैं कि हम खुल करके उन सवालों पर बात कर रहे हैं। वैसा ही एक सवाल ओबीसी का है और ओबीसी के सवाल की विडंबना बड़ी त्रासद है। अभी डॉक्टर ratan lal एक बहुत दिलचस्प बात कहे हैं, मैं उस सांस्कृतिक पक्ष से ओबीसी के विमर्श को जोड़ रहा हूँ। उन्होंने कहा कि शिव के अपमान में आहत भावना समूह जो बिल्कुल छुई मुई की तरह आहत होता है कि कुछ भी कर दीजिए, चार एफ आई आर दर्ज करा के आपको जेल में डाल दे रहा है, और आप किसी दूसरे धर्म की भावना आहत कराइए, संविधान जला दीजिए, आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने में वो भी पक्ष तो याद करिए, नहीं जेल में जाएंगे। वो आहत भावना समूह शिव के उस विमर्श को जो डॉक्टर ratan lal ने के दामोदरन से रेफरेंस लिया, और मैं कम से कम बीस आर्टिकल और उसमें जोड़ सकता हूँ। इवन बाबा साहब भी कृष्ण और शिव को क्या कहते हैं यह भी हम उसमें जोड़ सकते हैं। और तब ये बात सवाल पूछें कि शिव का असली अपमान तो आरएसएस और बीजेपी ने किया, कृष्ण का असली अपमान तो आरएसएस और बीजेपी कर रही है, और आहत भावना भी वही हो रही है। ये जो विमर्श है ये ओबीसी से इस तरह जुड़ता है क्योंकि ओबीसी एक तो वर्ण व्यवस्था, आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने के दौरान ये मुल्क इस बात पर विचार करे कि तुम्हें जो बीमारी इस मुल्क की ठीक करनी थी वो कितनी ठीक की, उसमें है वर्ण व्यवस्था, जात व्यवस्था, जिस पर हमारे सारे वक्ताओं ने अपनी बात रखी, तो उसमें ओबीसी शूद्र की पायदान पर आता है क्योंकि दलित तो अनटचेबल है, वर्ण वर्ण बहिष्कृत है, आदिवासी उस पूरे सिस्टम में फिट नहीं बैठता है।
वर्ण से ही बाहर है।
डॉक्टर जितेंद्र मीणा की बात आपने सुनी, उनके तो देवी देवता ही अलग हैं, ये तो हिंदू राष्ट्र वाष्ट्र बना रहे हैं, ये सब आदिवासियों को जाग कह रहे हैं कि तुम हिंदू हो, आदिवासी अपना तीर कमान लेके दौड़ा ले रहा है और दौड़ाएगा। आज़ादी के अमृत महोत्सव का जश्न वो लोग अपने संघर्ष से लड़के मनाएंगे, वो देश को कमजोर नहीं कर रहे। इसलिए मैं ओबीसी वाले पक्ष पे बात कर रहा हूं कि आपके वर्ण व्यवस्था में वो निचली पायदान पर, और जबकि इतिहास ये बताता है कि ओबीसी कौम के बीच से तो राजा पैदा हुए, अशोक कौन थे, पाल प्रतिहार गुर्जर वंश, यादवों के वंश, तमाम पूरा देश का इतिहास किसका है। दूसरा पक्ष कृषक कामगार जातियां, पशुपालन से जुड़ी जातियां, श्रम से जुड़ी जातियां, वो जातियां कैसे हाशिए पर चली गई भाई, वो शूद्र कैसे बना दिया तुमने। तीसरा पक्ष धर्म का पक्ष जो शिव के संदर्भ में जोड़ रहा हूं। बाबा साहब चार तरह के कृष्ण की बात करते हैं, रामायण महाभारत वाला कृष्ण अलग, गीता वाला कृष्ण अलग, वो द्वारिका वाला कृष्ण अलग, और एक कृषक चेतना वाला पशुपालक समाज का नेता अलग।
ये तो मैं फिर से कह रहा हूँ, ओबीसी के पूरे विमर्श पर कभी खुलकर बात ही नहीं हुई, ओबीसी अपने आप में कोई आइडेंटिटी बन ही नहीं पाई। इसलिए मैं बाबा साहब को बार बार याद करके ओबीसी समाज को आपके सवाल से जोड़कर यह सवाल का बात कर रहा हूँ कि बाबा साहब ने ओबीसी के लिए 340 आर्टिकल की बात कही ना, उसके पहले ओबीसी का मूवमेंट था, त्रिवेणी संघ था, शिवदयाल सिंह चौरसिया पहले ओबीसी आयोग के सदस्य थे। वो लोग और ओबीसी के लोग जिसमें चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु हैं, पेरियार ललई सिंह यादव हैं, और ये सारा ओबीसी का समाज गांधी से मिलता है और गांधी से मिलकर के कहता है कि अगर ये देश आज़ाद भी हो गया तो ये बैकवर्ड लोग कहाँ जाएंगे। तो गांधी वही तर्क जो डॉक्टर अंबेडकर को उन्होंने दिया कि बाहर के दुश्मन को पहले भगा लेते हैं, फिर अंदर के दुश्मन से लड़ लेंगे। तो आज़ादी के अमृत महोत्सव में मेरा सवाल है, ये दाग दाग उजाला, ये सब गजीदा शहर, ये वो शहर तो नहीं जिसका हमें इंतज़ार था। हमारे यहाँ हिंदी में कविता लिखी गई है, पहरुओं रहना सावधान, दुश्मन तो गया मगर उसकी छायाओं का डर है। ये जो छायाओं का डर था वो ओबीसी समाज के, बैकवर्ड समाज के लोगों को जो गांधी ने भरोसा दिया कि आप अंग्रेजों को भगाओ, हमारा देश हमारा लोकतंत्र जब बनेगा तो ओबीसी को न्याय मिलेगा। फिर ओबीसी को न्याय क्या मिला? बाबा साहब ने इस्तीफा दिया, ओबीसी कमीशन नहीं बन रहा था, बाद में काका कालेलकर कमीशन, वो कह रहा है जाति के नाम पर तो पिछड़ापन है ही नहीं। ये जो घोटाला, त्रिवेणी संघ का अधूरा ख्वाब, बैकवर्ड क्लासेस लीग का ख्वाब, उसके बाद फिर बाबा साहब का वो संघर्ष, और बाबा साहब का संघर्ष ओबीसी समाज के लोगों को पढ़ने नहीं दिया गया, कह दिया वो दलितों के नेता हैं। लोहिया क्यों मिलकर के अंबेडकर के साथ काम करना चाह रहे थे? रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया के स्ट्रक्चर में समाजवाद के मूल्य को कैसे जोड़ करके देख रहे थे? पेरियार से अंबेडकर का रिश्ता क्या था, इसको तो कभी बात ही नहीं की गई। और उसके बाद जब मंडल कमीशन बना तो बॉक्स ऑफ वार्म, कीड़ों भरा डिब्बा किसने कहा था साहब? किसने कहा था कि ये ओबीसी का आरक्षण का कोई मतलब ही नहीं है?
राजीव गांधी ने कहा था, बता देते।
तो वो खैर मैं मैं राजीव गांधी की आलोचना करूंगा, लेकिन मैं फिर से सोचता हूं कि अगर नेहरू की बजाय अगर इस देश में पहला प्रधानमंत्री 800 साल के हिंदू राष्ट्र के बाद वाला आ गया होता तो इस देश में भाखड़ा नांगल बांध, आईआईटी और यूनिवर्सिटी की बजाय बड़े बड़े मंदिर और मस्जिद बने होते, मंदिर बने होते, मस्जिद तो करके ही बनता। तो ये azadi ka amrit mahotsav, इसलिए मैं ओबीसी वाले पूरे विमर्श को कह रहा हूँ कि मंडल बन गया, मंडल की रिपोर्ट आ गई, उस रिपोर्ट पर कोई बहस नहीं हो रही है, उसे लागू नहीं किया जा रहा है। मंडल लागू हुआ तो उसके लिए आंदोलन करना पड़ा। पेरियार की ज़मीन पर करुणानिधि और उत्तर भारत की ज़मीन पर रामविलास पासवान, मान्यवर कांशीराम से लेकर शरद यादव और लालू प्रसाद यादव, एक बड़ा समाजवादी आंदोलन, बहुजन आंदोलन, मंडल लागू हुआ। मंडल लागू करने वाला व्यक्ति बीपी सिंह। लोग कहते हैं ना कि हमको जातिवादी कि भाई ये अपने जात के नायक मानते हैं, हम बीपी सिंह को अपना नायक मानते हैं। वो तो ओबीसी नहीं थे, वो तो दलित नहीं थे, वो अर्जुन सिंह दूसरी वाली अनुशंसा, बीपी सिंह पहली वाली अनुशंसा।
अर्जुन अर्जुन सिंह भी ऐड कर लो।
और उसके बाद गालियां किसने दी वीपी सिंह और अर्जुन सिंह को? वीपी, ये आज कहते हैं कि जब कोई मर जाए तो उसके मरने के दिन पर कुछ मत कहो। वीपी सिंह को मरने के दिन गाली मिली। वीपी सिंह कभी सवर्णों के नेता नहीं बन पाए क्योंकि उन्हें मंडल लागू कर दिया था। ओबीसी को लेके ये नफरत, और उसके बाद कोर्ट कौन गया? कोर्ट में सुनवाई, वो भी संविधान पीठ, नौ जजेस की बंद, इंदिरा, इंदिरा साहनी जजमेंट। हम तो सैल्यूट करते हैं बीपी मंडल का और उस मंडल कमीशन की रिपोर्ट का, जिसके फैक्ट इतने इतने शानदार थे। वो तार्किक वैज्ञानिक पद्धति से वो रिपोर्ट बनी थी कि नौ जजेस की बेंच में चैलेंज हुआ, फिर भी वो जीते कि कास्ट बेस्ड पिछड़ापन है, इसलिए ओबीसी को रिजर्वेशन कास्ट बेस्ड मिला। विरोध किसने किया शाह साहब? मंडल के विरोध में कमंडल कौन लाया? मंडल के विरोध में रथ यात्रा कौन निकाला? मंडल का विरोध में सरकार से समर्थन कौन वापस लिया? 2006 में जब अर्जुन सिंह ने यह लागू किया मंडल पार्ट टू जिसको कहते हैं हम, उसके लिए भी आंदोलन हुआ। ओबीसी इस देश की बावन परसेंट आबादी 1931 की जनगणना के आधार पर, मंडल की रिपोर्ट में वो कहते हैं कि साहब जनगणना कराओ, यहाँ तो ओबीसी की जन गिनती नहीं पता है, यहाँ भेड़ बकरी भालू पेड़ पौधे नदी नाला और ओबीसी की जन गिनती नहीं। और जाति जनगणना जब होती है और उसकी बात अरे करे, ये ये जो फेक ओबीसी इस देश का प्रधानमंत्री बना बैठा है, उसने आठ साल में एक बार भी मंडल कमीशन का नाम लिया? ओबीसी को जो अधिकार मिला वो मंडल कमीशन से मिला। मैं पूरे भारत को, आज़ादी के 75 साल के भारत को प्री मंडल एंड पोस्ट मंडल करके देखता हूं, क्योंकि प्री मंडल के एरा कुछ और था, पोस्ट मंडल के एरा ने बदल कर रख दिया, उन्हें कमंडल लाना पड़ा। ये बिल्कुल डॉक्टर ratan lal ने जो सांस्कृतिक विमर्श दिया उसको जोड़ करके कह रहा हूँ, ओबीसी के लोगों को धर्म के नाम पर तिरस्कार नहीं मिला था, क्योंकि उनके पास अपना कृषक पशुपालक धर्म था। और जब गहरे विमर्श में जाएंगे ना, तो जैसे आदिवासी प्रकृति पूजक है ना, वैसे ओबीसी प्रकृति पूजक था। उसके कोई भी कर्मकांड में पंडा पुरोहित मंदिर मस्जिद नहीं था। और ये पूरा ओबीसी को हिंदू बना दिया, ओबीसी को मंद दंगा में इस्तेमाल कराओ, ओबीसी की शिक्षा छीन लो, ये काम आरएसएस और बीजेपी ने किया है, जो आज तिरंगा फहरा रहे हैं। इसलिए आज ओबीसी, और आज ओबीसी कम से कम पढ़ा लिखा ओबीसी लोहिया, पेरियार और अंबेडकर के रिश्ते को पढ़ना शुरू कर दिया है। आज का ओबीसी संविधान और मंडल कमीशन के रिश्ते को पढ़ना शुरू किया है और सवाल पूछ रहा है कि अगर ओबीसी भी हिंदू था तो 2019 तक देश के 45 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में जीरो प्रोफेसर ओबीसी के क्यों थे? कोई जज ओबीसी का क्यों नहीं है? प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजीनियर। और सबसे ज्यादा अन्याय इस देश में ओबीसी के साथ हुआ है, पता है क्यों? क्योंकि ओबीसी की ताकत क्या है ये ओबीसी को नहीं पता, और ओबीसी के साथ अन्याय क्या हो रहा है ये भी ओबीसी को नहीं पता। इसलिए बावन परसेंट आरक्षण को बावन परसेंट देने के बाद मंडल कमीशन मिला सत्ताईस परसेंट कि भाई पचास परसेंट की अपर लिमिट है, जबकि फेक है, कोई अपर लिमिट नहीं। ईडब्ल्यूएस आरक्षण आ गया
तीन साल से सुनवाई भी नहीं किया उस पर।
और उसके विरोध वाले कोर्ट की सुनवाई इंदिरा साहनी हो गया था, इसका नहीं होगा। दूसरी बात कि बावन परसेंट रिजर्वेशन ओबीसी को मिलना था, क्यों नहीं रिजर्वेशन देता ये ओबीसी प्रधानमंत्री? ये हिंदू बनाने वाला, हिंदू राष्ट्र वाला रिजर्वेशन क्यों नहीं दिया? दूसरी बात, इसके साथ साथ जो रिजर्वेशन नहीं मिला है ओबीसी का, ये सवाल ओबीसी ना पूछे, इसलिए कांवड़ हो। इसलिए मैं कहता हूं कि आज़ादी के अमृत महोत्सव में जाति जनगणना का सवाल जो न करे, जो रिजर्वेशन का सवाल न करे, वहाँ कोई अमृत महोत्सव सार्थक नहीं है।
आगे बढ़ते हैं, चर्चा को बीना जी के पास लेके आते हैं, आर्थिक मामलों की जानकार हैं। बीना जी, पिछले 75 साल में, 75 साल बीत गए आज़ादी के, भारत में कोई दलित पिछड़ा आदिवासी अंबानी अडानी जैसा कॉरपोरेट क्यों नहीं बन पाया, ऐसा कोई बिजनेस पर्सन क्यों नहीं बन पाया?
अनीता जी ने शायद पहले बोला था कि हम लोग चांद तक पहुंचे हैं, भारत से लोग चांद देखने गए हैं, लेकिन हाँ हाँ लेकिन आ, मैला डोना डोने का एक प्रथा है इस देश में, आज तक वो बंद कर कर नहीं पाए।
जी।
तो ऐसे एक देश में क्या मिलियनेर्स बनेंगे आदि, आदिवासी या दलित मिलियनेर्स? इस इस सरकार का बहुत ही एक इंटरेस्ट है कि acronyms, stand up India, startup India, कितने millions and millions of rupees उसमें आ, मतलब आवंटित किया है पैसे, लेकिन कितने दलित और आदिवासियों को ये आ, बजट मिला है? शायद रतन जी ने भी पहले बोला था कि एक डॉक्यूमेंट, एक लोन लेने के लिए एक डॉक्यूमेंट कम है तो लोन मिलते नहीं है।
मिलता नहीं है।
और मार्केट डिस्क्रिमिनेशन, जो भेदभाव मार्केट में होता है वो आज भी होता है। पहले सवाल ये कि किसने बनाया ये चीज़ को, इसीलिए अगर कोई छोटा मोटा एंटरप्रेन्योर्स है इस देश में तो अगर उनका जो माल है बेचना है तो वो मिडलमैन चाहिए, वहाँ पे ही कटौती शुरू होता है। तो ऐसे एक माहौल में शायद हमें मिलियनेर्स बिलियनेर्स बनने के लिए बहुत बहुत बाधाएं है, मतलब बैरियर्स है, और यही एक संघर्ष है। इसीलिए इस वो जो पहले सवाल मैंने किया था कि इस आज़ादी किसके लिए है।
बिल्कुल। चर्चा मुझे लग रहा है बड़ी दिलचस्प है, लेकिन समय क्योंकि बढ़ता जा रहा है तो हमें इसको वाइंड अप भी करना है। कुछ आखिरी सवाल मैं आप लोगों से ले रहा हूँ। जितेंद्र जी, आदिवासी पर्सपेक्टिव में जब मैं पिछले 75 साल को देखता हूँ तो आ, शिकार, हिंसा का शिकार हुए हैं, तमाम तरीके की मुश्किलें सह रहे हैं, लेकिन एक प्रतिरोध भी है जो हिंसक है। नक्सलबाड़ी और माओवादी आंदोलन उधर से निकल के आया है। पचहत्तर साल में टकराव हम देख रहे हैं सरकार के साथ में, लोगों का हथियारबंद आंदोलन भी हो रहा है। या क्यों भारत का जो स्टेट है, जो राज्य है, वो ऐसा शानदार उदाहरण नहीं पेश कर पाया कि ऐसी नौबत नहीं आती पचहत्तर साल में? इस नक्सलबाड़ी माओवादी आंदोलन के संदर्भ में आप कैसे देखते हैं?
देखिए, दो अलग-अलग चीज़ें हैं। एक तो है आदिवासी प्रतिरोध और दूसरा है नक्सलवाड़ी आंदोलन। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। आदिवासियों के बीच में अगर हम लोग पूरा आदिवासी इतिहास उठा करके देखेंगे तो उस आदिवासी इतिहास में संघर्ष जो है वो शुरू से मौजूद है। वो शुरुआती दौर में आप देखेंगे तो सर्वाइवल के लिए संघर्ष है। फिर सर्वाइवल के बाद में अगर देखेंगे जैसे जैसे शुरुआती स्टेट का डेवलपमेंट होना शुरू होता है, जब राज्यों का उदय हो रहा है, तब से लेकर के और अंग्रेजी ईरा तक देखें तो राज्य जो हैं वो जितने भी बने उन्होंने उन इलाकों को, उनकी ज़मीनों को, उन रिसोर्सेज को कब्जा करने की कोशिश की। लिहाजा उनके खिलाफ एक प्रतिरोध की लंबी परंपरा रही है। इस देश में अगर हम लोग देखेंगे तो पाएंगे कि अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ बगावत का पहला झंडा तिलका मांझी के यहाँ से शुरू होता है 1770 और 80 के दशक में, जब भागलपुर कलेक्टर को तीर मारा जाता है और उस भागलपुर कलेक्टर क्लीवलैंड की उसमें मौत हो जाती है। और वहाँ से आदिवासी, मतलब अगर हम लोग कॉलोनियल ईरा की बात करें, वहाँ से वो विद्रोह की परंपरा हमें वहाँ भी दिखती है। वहाँ से होते हुए हमें आज तक वो परंपरा लगातार दिख रही है। स्टेट का रूप बदल गया, स्टेट में पहले कुछ और लोग थे, आज कुछ नए लोग आ गए हैं, लेकिन उनकी टेंडेंसी नहीं बदली, उनका जो लूटने का तरीका था वो तरीका नहीं बदला, लिहाजा प्रतिरोध जिंदा है। आज भी आप देखेंगे तो पता चलेगा कि पिछले 16 महीने से ज्यादा वक्त हो गया, सिलगेर के भीतर पचास हजार से ज्यादा आदिवासी आंदोलन में बैठे हुए हैं सड़क पर। उनकी सिर्फ एक डिमांड है कि स्टेट उनके इलाकों में आकर के सीआरपीएफ के कैंप ना लगाए, ताकि होता है टेंडेंसी जो देखने को मिली आज़ादी के बाद, पहले पुलिस आती है, फिर पुलिस के बाद और मिलिट्री के बाकी लोग आते हैं, फिर प्राइवेट कंपनियां आती हैं, प्राइवेट कंपनियां आके वहाँ माइनिंग करती है, माइनिंग के बाद वहाँ से डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट के बाद आदिवासियों का कोई ठिकाना नहीं है। लिहाजा लगातार वो सोलह महीने वहाँ हो गया। नेतरहाट के भीतर पिछले साठ साल से लंबा वक्त हो गया है, तब से आंदोलन चल रहा। हसदेव के भीतर एक लाख अस्सी हजार हेक्टेयर का जंगल अडानी को दे दिया गया, उसके खिलाफ आदिवासी लड़ रहा है। तो प्रतिरोध को अगर हम लोग देखेंगे तो प्रतिरोध तो आदिवासी परंपरा का हिस्सा है। अब आते हैं आपके सवाल का दूसरा हिस्सा, नक्सलवाड़ी का मामला हो या माओवादी मूवमेंट हो, ये दरअसल अगर इसको देखेंगे तो स्टेट का कंप्लीट फेल्योर है। नक्सलवाड़ी मूवमेंट स्टेट के फेल्योर होने का एक जीता जागता उदाहरण है। आप कंप्लीटली देख लीजिए कैसे शुरू हुआ। भूमि का जो बंटवारा होना था वो बंटवारा नहीं हुआ, लिहाजा बंगाल से वो आंदोलन शुरू हुआ और उसके बाद धीरे धीरे सेंट्रल इंडिया में पूरे में बड़े हिस्से में वो फैल गया और उसी ज़मीन के सवाल पर फैला, क्योंकि स्टेट उस ज़मीन के सवाल को एड्रेस नहीं कर पाया था। दूसरी बात, अब आप देखिए कि इसके बहाने से स्टेट एक जगह तो फेल रहा है, ये तो दिख रहा है, लेकिन स्टेट ने इसको मेंटेन भी किया, ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। हमने देखा जब अफगानिस्तान के भीतर आ, अमेरिका रूस को निकालना चाहता था तब उन्होंने तालिबान को खड़ा किया था और उसके बाद जब रूस निकल गया फिर तालिबान के खिलाफ लड़ाई लड़ी और फिर उसके बाद वही अमेरिका अब तालिबान को सत्ता दे करके बाहर चला गया है। सेम सिचुएशन इस देश के आदिवासियों के साथ में हो रहा है। आदिवासियों के खिलाफ जब नक्सलवा जब नक्सलवाड़ी का मूवमेंट चला तो इस तरीके से आदिवासी ग्रुप्स को तैयार किया गया कि जो सरकार की तरफ, सलवा जुडूम हमने देखा था, सलवा जुडूम के नाम पर सरकार ने आदिवासियों को नक्सलियों से लड़ा दिया और उधर भी आदिवासी जो है नक्सलियों की चपेट में भी मारे जा रहे हैं, इधर सरकारी हिंसा का भी शिकार है और सलवा जुडूम जैसे जो एक अलग तरीके के प्रोग्राम चल रहे हैं उनके तहत भी लगातार मारे जा रहे हैं।
जी।
आप देखिएगा तो पता चलेगा कि चारों तरफ से आदिवासी मारा जा रहा है। इस साल मध्य प्रदेश सरकार ने एक बिल पास किया, उस बिल के तहत सरकार ने कहा कि वो आदिवासी इलाकों में जो ये इस तरीके की जो नक्सली एक्टिविटीज़ है, माओवादी एक्टिविटीज़ है, उनको ख़त्म करने के लिए आदिवासी नौजवानों को रिक्रूट करेगी। तो आप खेल देखिए कि आदिवासियों को आदिवासियों के खिलाफ ही लड़ा करके उन्हीं को वहीं पर ख़त्म किया जा रहा है। अंग्रेजी हुकूमत के दौर में इस तरीके की पॉलिसी आई थी, जब आदिवासियों को रिक्रूट किया गया या उसी जात के लोगों को आर्मियां बनाई गई और उन्हीं लोगों के खिलाफ में इस्तेमाल किया गया था। इसीलिए आप देखेंगे तो लगातार आदिवासी लड़ रहा है, वो अपने संसाधनों को बचाने के लिए लड़ रहा है। ऐसे में जब हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं तो उसका सही मायने ये होगा कि आदिवासियों को उनके रिसोर्सेज पर से जो वो बाहरी जो हमले हो रहे हैं, जो दिकुओं के हमले हैं, उन हमलों को रोका जाए और तभी सही मायनों में आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है सक्सेसफुल होगा।
महोत्सव मनाया जाएगा। बिल्कुल सही बात है। आ, मैं आगे आखिरी सवाल लूंगा क्योंकि हम वाइंड अप कर रहे हैं। आ, अनीता जी, 75 साल का हम जिक्र कर रहे थे, हम यात्रा पर गए कि किस तरह भारत में हमारे सामने समस्याएं भी रही और हमने बहुत कुछ हासिल भी किया। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आने वाले कुछ सालों में जब दो, अ, 2047 में हम 100 साल मनाएंगे आज़ादी के और आने वाले 75 साल भारत के, कैसे देखते हैं, क्या उम्मीदें हैं हमारे खासकर बहुजन पर्सपेक्टिव से, क्या कैसा भारत देखती हैं आप?
देखिए, मुझे तो लगता है कि जितना जितना जुल्म बढ़ रहा है उतना प्रतिरोध बढ़ रहा है, और मुझे लगता है प्रतिरोध बढ़ेगा अब, क्योंकि जो आ, सीन है वो बदल चुका है। अब जैसे हम देख रहे हैं कि आज हम एक आपके साथ बैठे और बातचीत कर रहे हैं, ये पहले संभव नहीं था। और हमारे पास जो है वो एक सोशल मीडिया की ताकत है। और मुझे तो लगता है अब ए, जैसे कि एक समय था कि फ़िल्में जब बनती थी तो पूरा एक दर्शन परोसा जाता था लोगों को कि लोग जो है वो ये कल्पना करें कि वो एक ऐसे समाज में रह रहे हैं जहाँ दूध की नदियाँ बहती हैं, जहाँ औरतें सेफ हैं। लेकिन अब फ़िल्मों का दौर भी बदला, अब उसमें दलित इश्यूज़ उठाए जा रहे हैं, बल्कि हमारे डायरेक्टर बन रहे हैं, हमारे एक्टर निकल के आ रहे हैं। राइटिंग ने अपनी एक जगह बनाई है और राइटिंग ने, दलित राइटिंग ने विश्व साहित्य में, दलित साहित्य ने विश्व साहित्य में अपनी जगह बनाई है। और इसी से मुझे लगता है कि जो अधिकारों की मांग है वो पहले से ज़्यादा मुखर हुई है। अब जैसे मैं आपको बस एक छोटा उदाहरण दूंगी, जब
इलाहाबाद में जब वो ओबीसी बच्चों को नहीं लिया था तो एक बड़ा प्रतिरोध खड़ा हो गया था और उसमें सभी तरह के लोग खड़े हो गए थे। तो ये नया भारत है, इसको मैं नया भारत बोलूँगी कि जब किसी के साथ एक के साथ अन्याय होगा तो वो जो आवाज़ अकेली थी अब वो सामूहिक बन जाएगी और मुझे लगता है ये सामूहिक आवाज़ और बढ़ती जाएगी और ये एक बड़ा पॉजिटिव चेंज है। अगर आज उनके पास जो मीडिया है, हमारा उसके पैरेलल मीडिया है, उनके पास जो साहित्य है, हमारे पास हमारा पैरेलल साहित्य है, उनके पास जो अगर हम कहेंगे कि महिला वक्ता है तो हमारे पास उनसे डबल महिला वक्ता है, अगर उनकी महिला लड़ाकू है तो हमारी डबल फूलन देवी जैसी, तो हमारे पास कोई वो नहीं है। और मुझे लगता है कि आने वाला समय जो है वो बहुत चुनौती वाला है, क्योंकि उम्मीद ये लगती है कि जैसे कि आमने सामने भी आया जा सकता है। और अभी हम भाषाई तौर पे हम आर्गूमेंट करते हैं, लेकिन मे भी हो सकता है कभी जो है हमारा और अलग तरीके से प्रतिरोध हो। तो मुझे अ, लग, मुझे एक उम्मीद दिखती है।
उम्मीद ज़रूर है और बिल्कुल हम उम्मीद रखते हैं कि आने वाला समय और ज़्यादा बेहतर होगा, हम एक ऐसा समाज बना पाएँ जैसे हमारे पुरखे चाहते थे। मैं क्लोजिंग करने के लिए डॉक्टर लक्ष डॉक्टर ratan lal जी के पास आऊँगा।
लक्ष्मण आपके बेहद करीब है।
लक्ष्मण बिल्कुल करीब हैं आप और दिल की तरफ हैं, आप बहुत ज़्यादा करीब हैं।
नहीं।
तो मेरा सवाल आपसे है डॉक्टर ratan lal कि आ, ऐसा दौर है, इतनी शानदार चर्चा हुई, मुझे बहुत मज़ा आया और मेरा मन नहीं है कि ख़त्म हो, लेकिन करना पड़ेगा।
<laughs>
ऐसा दौर जो जो लोग कभी तिरंगे को अपना नहीं मानते थे, वो भगवा झंडा लहराते थे, तिरंगे को कभी फहराए नहीं, वो आज हर घर तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं, पूरा उसको कब्जा किए हुए हैं। और साथ ही वो कहते हैं कि हम एक हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, एक ऐसा भारत बनाएंगे जहाँ उनके सपनों का भारत बने, हमारे सपनों का भारत तो अभी नहीं बन पाया। इस इन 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 परिस्थितियों के संदर्भ में आप आने वाले भारत के कुछ सालों को, एक जब हम कहें कि हम सौ साल मना रहे होंगे, तब आप कैसा भारत देखते हैं, आपकी क्या कल्पना होगी उस भारत की?
एक टर्मोलॉजी में ठीक कर देता हूँ पहले। वो अभी सोशल मीडिया पे एक फ़ोटो आया था कि ऊपर से जो है वो आपको लोमड़ी टाइप से कुछ बना हुआ है ये, और नीचे जो है ना, नहीं, नीचे लोमड़ी है, ऊपर कुछ और फोटो है। ये हिंदू राष्ट्र नहीं है, हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा ये, क्योंकि हिंदू तो कोई भी हिंदू है, चरवाक वाला भी बोले, अगर आप कहीं जाएं, आप बोले कि कोई पूछे आपसे कि आप हिंदू हैं, बोले कि नहीं हम चरवाक के परंपरा से हैं, तो बोला अच्छा चरवाक वाले हिंदू हैं। तो हिंदू पे किसी का कॉपीराइट नहीं है। बेसिकली ब्रह्म राष्ट्र, जनऊ राष्ट्र बनाने की तैयारी है, क्लैरिटी कर लीजिए, क्योंकि उससे हमारे लोग भी कन्फ्यूजन में जाते हैं। दलित बैकवर्ड ट्राइबल्स लोग भी, कई लोग हिंदू का पार्ट मान रहे हैं, तो हिंदू राष्ट्र नहीं बनने जा रहा है। तुम एकदम कंक्लूडिंग रिमार्क्स करना बहुत शॉर्ट कि क्या फ्यूचर आप देख रहे हैं। तो हम फिर भोजपुरी वो जो कहावत है, लाइन है, उसी से ख़त्म कर रहा हूँ कि जब ट्रक पे देखेंगे, फिर एक ट्रक का पहले सुनाया, <laughs> एक अभी सुनाता हूँ कि ट्रक में देखेंगे पीछे लिखा रहता बिहार उत्तर प्रदेश में कि चपले रहा, चपले रहा मतलब समझे, चाँप के रखो, मतलब एक्स, एक्स, एक्सलेटर जब यहीं से कार का चलाते हैं ना तो उसको दबा के रखो पूरा, तो स्पीड भागेगा।
चिपक के रहो, हाँ हाँ।
चपले रहो, नहीं चापोगे तो बेटा चपा जाओगे। मेरी बात समझ गए? अगर आप नहीं चाप के रखे तो आप चपा जाएंगे, आपको दबा देगा लोग। सिर्फ तीन एग्जाम्पल दे रहा हूँ। 2 अप्रैल 2018, 5 मार्च 2019 और पिछला किसान आंदोलन। लोगों ने चाप के रखा, सरकार पीछे गई। तो अगर चाप के रखेंगे तो पी-, सरकार पीछे जाए, कोई भी सरकार हो, मैं इस सरकार की बात नहीं कर रहा। और चाप के पीछे हटे, घर में बैठे कोजी टीवी और एयर कंडीशन में फंसे रहे तो चपा जाओगे। जितना घर खरीदे हो, एसी लगाए हो, उस सब आपका कब्जा कर लेगा। तो बस वही आखिरी है, चाप के रखो, दबले रहा।
<laughs>
हाँ, का हो लक्ष्मण, ये भोजपुरी एरिया का दबले रहा, चपले रहा, तो यही चपले रहा, ना चपबो तो चपा जइबो। और चलते चलते सुमित, जब आ, जहाँ आप बैठे हैं उसके पीछे एक कोटेशन है बाबा साहब का, वो पढ़ देता हूँ, उसके बाद आप कंक्लूड कर देना। Nothing is more disgraceful for a brave man than to live a life devoid of self respect. अगर सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है तो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री कुछ भी बनेंगे तो आपका प्योरिफिकेशन सेरेमनी होगा। शुक्रिया।
हम्म, सारी लड़ाई तो सेल्फ रिस्पेक्ट, स्वाभिमान की ही है, आत्मविश्वास की ही है। और इसी लड़ाई को हमारे पुरखों ने लड़ाई, ज़मीन को अपने खून से सींचा और देश को आज़ादी दिलाने में अपना सबसे बड़ा बलिदान दिया। उन्होंने एक सपना देखा कि भारत एक ऐसा मुल्क बनेगा जहां जाति, धर्म, लिंग, भाषा या किसी भी सी आधार पर भेदभाव नहीं होगा, सारा देश मिलकर आगे बढ़ेगा और समानता और न्याय कायम होगा। 75 साल बीत चुके हैं, 75 सालों की यात्रा पर हमने चर्चा की और बहुत ज़रूरी मुद्दों को हमने ज़रूर उस पर चर्चा करते हुए बात की, उसका जिक्र किया और मुझे लगता है कि ये एक दिशा देगा और जो इस वीडियो को देखेगा उसकी एक समझ बनेगी कि 75 साल के जश्न में दलित, पिछड़े, आदिवासी, पसमांदा के सवाल को भी ध्यान में रखना चाहिए और भारत जिस राष्ट्र की कल्पना करता है, जिस देश को बनाने की तरफ बढ़ता है, उसमें इनकी भागीदारी की भी गारंटी देनी चाहिए। आज़ादी के जश्न के 75वें साल पर आप सबको बधाई, आप सबको जो भी हमारे दर्शक हैं, आप सबको ढेरों मंगल कामनाएं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, इन वक्ताओं की बातचीत आपको कैसी लगी, उस पर कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक सब लोग मिलके एक बार जय भीम बोलेंगे हम सब लोग, जय भीम।
जय भीम।
तो जय भीम साथियों, फिर किसी वीडियो में मुलाकात होगी।